हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर 8 करने जा रहे हैं और क्वेश्चन नंबर 8 है what is meant by consumer equilibrium. तो आइए बच्चों इसके आंसर को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। बच्चे एग्जाम्पल ये है कि मैं आपको 500 रुपीस यहां पर दे रहा हूं, आपके पास पे 500 रुपीस आ गए, ठीक है, और आपने ये डिसीजन लिया कि इस 500 रुपीस में अपने लिए एक शर्ट परचेज करके आप लाएंगे, ठीक है। और जनरली ऐसा होता है कि जब हम डिसीजन लेते हैं कि मुझे चीज परचेज करना है तो थोड़ा सा उसका आइडिया भी हम अपने माइंड में एक बार सेट कर लेते हैं। तो आपने किस कलर का आपको शर्ट चाहिए, कौन से कलर का ऑलरेडी है, कौन सा नहीं है, या कौन से डिजाइन का चाहिए, प्लेन में चाहिए, चेक में चाहिए, वो सब कुछ अपने माइंड में एक इमेज आप बना लेते हैं। तो ऐसे ही आपने बना लिया कि मुझे इस बजट में एक शर्ट लेकर आना है, इस कलर में नहीं है मेरे पास पे, मैं इस कलर को प्रेफर करूंगा, मैं इस डिजाइन को प्रेफर करूंगा। तो इस तरीके से अपने माइंड में आपने एक इमेज बनाई और इसके साथ-साथ आपने अपने माइंड में ये इमेज, ये भी डिसीजन लिया कि आप जाएंगे कहां पर, आपके बजट में कौन सा मार्केट आपके लिए बेस्ट हो सकता है। उसके बाद आप अपने मार्केट को डिसाइड करेंगे। चलिए आपने अपना मार्केट भी डिसाइड कर लिया, क्लियर है। तो 500 रुपीस का शर्ट लेना है आपने, आपने कलर भी थोड़ा सा माइंड सेट करा है अपना, डिजाइन को लेकर के भी माइंड सेट करा और मार्केट को लेकर के भी अपना माइंड सेट करा है, और आप निकल पड़े मार्केट। अब जब आप मार्केट पहुंचे, उस मार्केट पे जो पहले ही दुकान थी, पहले ही शॉप जो थी, उस पहले शॉप पे जो डमी है उसी पर आपको ठीक वही चीज आपको दिख गया जो आप सोच करके आए थे कि मैं इस कलर का लूंगा, इस डिजाइन का लूंगा, इस तरीके का मैं लूंगा। जो आप सोच के आए थे, मार्केट में एंटर करते ही फर्स्ट शॉप पे उसके डमी पर सबसे पहले नजर आपके वहीं पर गई। तो क्या आप उसको लेने का, परचेस करने का डिसीजन लेंगे? क्या आप बोलेंगे कि यार ये तो वही है भाई, पैसे तो भाई ये पैक कर दो? जनरली अगर आपको बिल्कुल आपके मनपसंद की चीज आपके सामने रखी हुई है, स्टार्टिंग में एंटर करते ही सबसे पहले कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी, तो क्या आप उसको पे कर करके वो शर्ट पैक करवा करके घर आ जाएंगे? नहीं, जनरली ऐसा नहीं होगा। आपके माइंड में पता है क्या चलेगा, ये कि यार पहले ही शॉप के आगे डमी पर मुझे वो चीज दिख गई जो मुझे चाहिए थी, इस शॉप में और पता नहीं कितनी अच्छी अच्छी चीजें हो सकती हैं, है ना। तो आप क्या करोगे, उस शॉप में आपको भले ही पसंद आ गया है, लेकिन फिर भी आप ये चाहते हैं कि इससे बेटर अगर कुछ मिल जाए, तो फिर हम वो ले लेंगे, देख लेते हैं। तो बच्चे आप यहाँ पर उससे बेटर आप देख रहे हैं और उस शॉप में बहुत सारी शर्ट्स निकलवा करके आप देखते हैं। उस शर्ट्स वहाँ पर आप जो है, आप जो वहाँ पर बहुत सारी शर्ट्स आप निकलवा करके आप चेक करते हैं कि इससे बेस्ट क्या पता मेरे इस बजट में, ये तो मेरे लिए है ही, पसंद तो आ ही गया, बट जब स्टार्टिंग में ऐसा है तो अंदर दुकान में पता नहीं क्या-क्या होगा, कितनी अच्छी चीजें होंगी, तो आप अपने उस बजट में क्या पता उससे बेस्ट चीजें सेलेक्ट कर सकते हो। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, आप बच्चे यहाँ पर उसमें आप और भी ऑप्शंस की तरफ जाएँगे। तो शॉप में आपने और भी ऑप्शन देखने के बाद आपको उतना मजा नहीं आया, तो क्या आप उसी डमी पे जो लगा हुआ है उसको ले लेंगे? नहीं, आप सोचेंगे अंदर मार्केट में जाते हैं, जब पहले शॉप पे मुझे एक चीज ऐसी मिल गई तो अंदर मार्केट में क्या-क्या हो सकता है उसको देखने के लिए, अपने ऑप्शंस को देखने के लिए कि इससे बेटर ऑप्शंस क्या आपके पास में हैं, उस चीज को आप देखने के लिए आप मार्केट के अंदर एंटर करते हैं और पूरे मार्केट को आप घूम करके दो चार शॉप को आप चेक करते हैं। उसके बाद आप सोचते हैं कि नहीं, ये सब चीजें तो हैं, अच्छी हैं, बट जो मैंने फर्स्ट देखा था ना वही बेस्ट था, वही बेस्ट था, बिल्कुल वही सबसे बढ़िया था। देन आप फिर वहाँ जाएँगे और वहाँ जाने के बाद फिर आप उसको बोलेंगे कि आप ये मुझे दे दें, आप उसको परचेज करने का डिसीजन आप लेंगे। तो बच्चे मुझे एक बात बताइए आप, सबसे पहले जब आपको वो खरीदना ही था तो स्टार्टिंग में एंटर करते ही उसको पैक करवा करके ले जाते घर, इतना पूरा मार्केट क्यों घूमा आप, इतना समय क्यों खराब किया आपने अपना? ये इसका आंसर जरा मुझे करें, जरा इसका आंसर मुझे आप करें। जब आपको वही चाहिए था, वो स्टार्टिंग में आपको दिख तो गया था, आपको ले लेना था, फिर आपने पूरा मार्केट क्यों सर्च किया? इसलिए क्योंकि एक कंज्यूमर का नेचर ये होता है कि उसका जो भी इनकम है, जो भी गिवन इनकम है, उस इनकम में वो अपने सारे ऑप्शंस को देखता है। अपने गिवन इनकम में वो सारे ऑप्शंस को देखेगा, जो भी उसके गिवन इनकम होगी सारे ऑप्शंस को देखेगा, और उन ऑप्शन में से कंपेयर करने के बाद जब वो रियलाइज करेगा इस चीज को, जब वो श्योर हो जाएगा, जब वो कंफर्म हो जाएगा कि ये मुझे सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन दे रहा है, ये सबसे ज्यादा मुझे सेटिस्फाइड कर रहा है, जब आप में ये श्योरिटी आ जाएगी देन आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। स्टार्टिंग में आपको चीजें पसंद तो आ गई थी वो, लेकिन आप श्योर नहीं थे कि ये जितने भी ऑप्शंस हैं उनमें से बेस्ट है, उनमें से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है। स्टार्टिंग में आप श्योर नहीं थे, इसलिए आपने स्टार्टिंग में परचेज करने का डिसीजन नहीं लिया।
लेकिन पूरे मार्केट सर्च करने के बाद आप श्योर हो गए, कंफर्म हो गए कि बेटा जो ये मेरे पास में अवेलेबल है यही बेस्ट है मेरे इस बजट में। जब आप में ये श्योरिटी आ जाती है ना कि जो मैं परचेज कर रहा हूं और मैं इस बजट में परचेज कर रहा हूं तो इस बजट में ये बेस्ट है, देन आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। तो स्टार्टिंग में आपको चीजें पसंद थी बट आपके लिए सब में से ये बेस्ट है, ये मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, ऐसी श्योरिटी नहीं थी। सर्च करने के बाद जब आप कंफर्म हुए, आपको ये श्योरिटी आई कि ये जो आपको दे रहा है ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, सबसे ज्यादा आपको ये सेटिस्फाइड कर रहा है, देन आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। मान लीजिए वही शॉपकीपर बोले नहीं सर ये रहने दीजिए, डमी पर हमने डमी के लिए रखा हुआ है, कोई दूसरा देख लो आप, तो आपका रिएक्शन क्या रहेगा? आपका रिएक्शन ये रहेगा कि नहीं, अगर आपको देना है तो आप ये दीजिए, अदरवाइज जो है हम परचेस नहीं करेंगे। तो जब आपको रियलाइज हो जाता है ना कि आपके बजट में ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा, तो उस पोजीशन को आप बाय करने का डिसीजन लेते हैं और उसमें किसी भी तरीके के चेंजेस को आप अफोर्ड नहीं करेंगे। हम नहीं करते हैं। बे-, बेटा किसी एक पर्टिकुलर कंज्यूमर की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मैं, मैं आपकी भी बात कर रहा हूं, मैं अपनी भी बात कर रहा हूं। अगर हम एक रुपए बच जाते हैं, कभी किसी मेडिकल की शॉप पे गए तो वो कहते हैं टॉफी ले लीजिए, किसमें से टॉफी निकाल लीजिए। तो चाहे मैं हूं चाहे आप हो चाहे कोई भी हो, जब एक रुपया बच गया, एक रुपया मुझे टॉफी सेलेक्ट करना है तो वहां पे बहुत सारी टॉफियां रखी हुई है, तो मैं एक सेकंड के लिए जरूर कंफ्यूज होऊंगा कौन सी निकालूं। मतलब उस समय मेरे अंदर क्या कैलकुलेशन चल रहा है, उस समय मैं देख रहा हूं कि मुझे नीड ज्यादा किसकी है, मेरा मन ज्यादा किसका है, मतलब कि मुझे ज्यादा सेटिस्फाइड कौन करेगा। उस एक रुपए को भी खर्च कर रहा हूं तो मैं यहां पर यह कंपेयर करके कर रहा हूं, ये डिसीजन ले रहा हूं कि मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कौन देगा, उस हिसाब से मैं फिर वो टॉफी को सेलेक्ट करता हूं। बच्चे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है हाई क्वालिटी, टॉप क्वालिटी, बहुत ही बढ़िया किस्म की चीज, उन्नत किस्म की चीजें, कार मतलब Ferrari, branded shoes, branded watch. Equilibrium, consumer equilibrium, maximum satisfaction level का मतलब ये नहीं है कि टॉप क्लास के आप क्वालिटी की चीजें कंज्यूम करें। इसका मतलब बच्चे ये है कि आपका बजट जो भी है उस बजट में जो ऑप्शंस अवेलेबल है उस ऑप्शंस में जो आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, अगर आप उसको परचेस करने का डिसीजन लेते हैं देन आपका इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में आ गए। अब बच्चे आप देखिए, जो एक बहुत गरीब है, बहुत गरीब है, जो बिलो द पॉवर्टी लाइन है, वो कभी फेस्टिवल वगैरह में अपने लिए अगर कोई एक कपड़े भी लेने के लिए जाते हैं तो वो अपने हिसाब से मार्केट को वो सेलेक्ट करते हैं, उनके बजट के हिसाब से उस तरीके के मार्केट को वो सेलेक्ट कर लेते हैं। और जब उस मार्केट में जाते हैं तो क्या वो उस चीज को खरीद करके खुश नहीं होते? वो ये कहेंगे नहीं यार हमें तो अंबानी वाली चीज नहीं मिली, मैं तो ये ले रहा हूं। क्या वो खुश नहीं होते उन चीजों को खरीद के? चेहरा देखिए कितना उनका खिला हुआ रहता है, कितने खुश रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो भी इक्विलिब्रियम में, उन्होंने अपने बजट में जो भी उनके पास में ऑप्शंस अवेलेबल थे उन सभी ऑप्शंस में जो उनको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा था उन्होंने अपने उस मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल को सेलेक्ट किया है। तो बच्चे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप टॉप लेवल की, आप हाई क्वालिटी की कमोडिटी का कंजम्पशन करेंगे। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब है चाहे आपका इनकम लेवल लो है या हाई लेवल ऑफ इनकम है आपका, कोई सा भी इनकम लेवल है, आप अपने इनकम के अकॉर्डिंग आप अपने मार्केट में जाते हैं, उस मार्केट में उस गिवन इनकम में आप ये देखते हैं कि मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कौन दे रहा है आपको। जहां पर आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है देन आप वहां पर परचेस करने का डिसीजन लेते हैं और आप खुश रहते हैं कि हाँ मैं इस पैसे में बहुत अच्छी चीज, बहुत बेस्ट चीज खरीद रहा हूं। कभी भी आपने अपनी लाइफ में कोई एक सिंगल कमोडिटी भी परचेस करा है तो परचेस करते टाइम पर यह आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होता है, ये श्योरिटी होती है कि आप अपने गिवन इनकम में जो इस पैसे में खरीद रहे हो इससे बेस्ट इसके आसपास कोई चीज नहीं थी, आप ये खरीद परचेस कर रहे हो। और परचेस करने के बाद आप अच्छा फील करते हैं। क्यों? क्योंकि आपने, आपने रियलाइज किया, आपने कंपेयर किया, आपने सिलेक्शन करा, अपने गिवन इनकम में आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल क्या दे रहा है। अगर आपको बाहर लंच भी करना है और आपके पॉकेट में हंड्रेड रुपीज का बजट है तो एकदम से जाते ही कहीं पर भी बैठ के आप स्टार्ट नहीं कर देंगे लंच। आप पांच मिनट के लिए जरूर ये सोचेंगे कि आज हम क्या लंच में लें, आज लंच में क्या लें मेरे गिवन इनकम में। अब जरूरी नहीं आप फाइव स्टार पे बैठेंगे तभी आपका इक्विलिब्रियम होगा। उस हंड्रेड रुपीज में आपके पास है बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप सिलेक्शन करेंगे, मुझे ये मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा एंड आप उसका क्या करेंगे, उसका आप सिलेक्शन कर लेंगे। क्लियर है? तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब ये नहीं हो गया टॉप क्लास की कमोडिटी या रिच क्लास के पीपल। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब हो गया कि आपके गिवन इनकम में आप अपने लिए मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल के कोई कमोडिटी का सिलेक्शन करते हैं, देन आप उसको परचेस करने का डिसीजन लेते हैं, तो उस समय आप इक्विलिब्रियम के कंडीशंस में आ गए और उस सिचुएशन में कोई भी चेंजेस को आप अफोर्ड नहीं करेंगे। तो आइए देखते हैं आंसर में क्या है। Consumer equilibriums refers Consumer equilibrium refers to situation under which he spends he spends his given income on purchase of a commodity on purchase of a commodity in such a way that give him maximum satisfaction and he feels no urge to change. Clear है बच्चे? तो consumer equilibrium refers to the situation under which he spends his given income on purchase of a commodity in such a way that give him maximum satisfaction and he feels no urge to change. Clear है बच्चे? समझ गए? कोई डाउट किसी बच्चे को तो पूछ लीजिए। तो बच्चे यहाँ पर आप कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के मीनिंग को अच्छे समझ गए। अब आज से, अभी से आप कुछ भी परचेज करेंगे तो इस आंसर को जरा आप एनालाइज कीजिएगा। परचेज करने टाइम पे आप क्या करते हैं? परचेस करने टाइम पे आप जाते हैं, आप ऑप्शंस को देखते हैं, सिलेक्शन करते हैं, कंपेयर करते हैं, फिर देखते हैं कि मेरे इस बजट में मेरे लिए ये बेस्ट है बाकियों से, देन उसका फिर आप परचेस करने का डिसीजन लेते हैं और फिर उस पर कोई चेंजेस को आप अफोर्ड भी नहीं करेंगे। जब आप पे श्योरिटी आ जाती है कि ये बेस्ट है तब परचेस करने का डिसीजन लेते हैं आप। तो आप, आप भी आज के डेट में, कल के डेट में, रक्षाबंधन, इन सब चीजों में, इन फेस्टिवल में, दिवाली में आप परचेस करते हैं, तो परचेस करते टाइम में क्या आपके चेहरे पे मायूसी होती है कि मेरी इनकम ये है तो मैं ये परचेस कर रहा हूं, मुझे वो परचेस करता तब मैं होता? नहीं, आपकी इनकम जो भी है आप उसमें परचेस करके बड़ा हैप्पी फील करते हो। क्यों? इसी को तो कहते हैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम, क्योंकि आपको अपने गिवन इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिला है। मेरी बात समझ रहे हैं? क्लियर है? इसको हम क्या बोलते हैं? MAXIMUM SATISFACTION LEVEL। तो एक कंज्यूमर अपने लिमिटेड इनकम को, गिवन इनकम को different kinds of goods and services पे एक्सपेंड करता है, जिससे कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले और उस सिचुएशन पे वो इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आ जाता है। इट मींस वो परचेज करने का डिसीजन लेता है और उस सिचुएशन में किसी भी तरह की चेंजेस को अफोर्ड नहीं करेगा। क्लियर है बच्चे? समझ गए? तो इस तरीके का आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो गया। अब इसके ऊपर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के ऊपर ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आता है और इसको अटेम्प्ट कैसे करना है, जरा उसको देखिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर 9 पे आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर 9 है explain the consumer equilibrium in the case of single commodity. तो बच्चे क्वेश्चन नंबर 9 आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में इसका 5 मार्क्स का इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वेटेज रहता है।
तो बच्चे क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, explain the consumer equilibrium in the case of single commodity. तो बच्चे क्वेश्चन नंबर 8 में हमने डिस्कस किया कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के बारे में कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम किसे कहते हैं। बच्चे जब कंज्यूमर अपने गिवन इनकम से, अपने लिमिटेड इनकम से जब किसी भी कमोडिटी को परचेज करने के लिए मार्केट पे जब वो जाता है तो वो एकदम से ही किसी भी चीज को वो परचेज नहीं कर लेता है। क्लियर है? उसके लिए क्या करता है, वो मार्केट में थोड़े दो चार शॉप पे जा करके उसको जो चाहिए उसके बहुत सारे ऑप्शंस को देखता है। और जब ऑप्शंस को देखने के बाद, हालाँकि भले ही मान लीजिए वो ले अपना वो पहले वाली ही चीज ले ले जो उसने सबसे पहले देखा था, लेकिन वो स्टार्टिंग में परचेस नहीं करेगा उसको। अगर पहले वाली चीज ही पसंद आ गई तब भी उसको होल्ड करेगा, दो चार चीजें और पसंद करता है और देखता है। क्यों? क्योंकि वो कंपेयर करता है कि उसके लिमिटेड इनकम में, उसके गिवन इनकम में उसके पास में ऑप्शंस कितने हैं। वो सभी ऑप्शंस को देखेगा, एक शॉप से दूसरे शॉप, दूसरे शॉप से तीसरे शॉप, इवन मार्केट भी चेंज कर करके देखेगा। और जब उसको ये एनालाइज कर करके ये रियलाइज कर पाएगा वो कि उसके इस गिवन इनकम में, इस लिमिटेड इनकम में ये जो ऑप्शंस है ये बाकी से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, बाकी से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, देन वो पर जब वो कंफर्म हो जाता है, वो श्योर हो जाता है, फिर वो परचेज करने का डिसीजन ले लेता है कि मुझे मेरे इस गिवन इनकम में ये जो चीज है यही मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रही है, बाकी इससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं दे सकती है। ऐसे श्योरिटी के बाद आने के बाद ही एज अ कंज्यूमर हम परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। और जब आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं तो उसी सिचुएशन को हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहते हैं। और उस सिचुएशन में अगर शॉपकीपर आपको आपके ऑप्शंस को थोड़ा सा डाइवर्ट करने की कोशिश करे कि ये नहीं सर आप ये जरा ट्राई करें, तो आप सीधा मना कर देंगे कि नहीं मुझे अब चाहिए तो यही चाहिए। तो जब आप इस सिचुएशन में आने के बाद, रियलाइज होने के बाद, आप उस सिचुएशन में कोई भी चेंजेस को अफोर्ड नहीं करते हैं। तो बेसिकली अगर मैं सिंगल लाइन में अगर मैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को एक्सप्रेस करूँ तो हमारे लिमिटेड इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल तक पहुँचने को ही हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहेंगे। ये कोई नई बात आप नहीं पढ़ रहे हैं, आप अपने प्रैक्टिकल लाइफ में जाकर के एग्जाम्पल को आप देखिए और जरा उसको आप समझिए। इवन एक रुपए की टॉफी निकालते टाइम पर भी आप एक सेकंड के लिए कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी टॉफी निकालूं, तो वहाँ पर भी आपके माइंड में कैलकुलेशन चल रहा है कि मेरे इस लिमिटेड सोर्सेस में मुझे जो ऑप्शंस अवेलेबल है इसमें से मैक्सिमम सेटिस्फाइड कौन करेगा, देन आप उसको परचेस करने का आप उसका डिसीजन लेते हैं।
तो जब भी आप परचेस करने का डिसीजन लेते हैं, इस श्योरिटी के साथ लेते हैं कि ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड करेगा, इसके अलावा कोई दूसरी चीज आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड नहीं करेगी, तभी आप उसको परचेस करने का डिसीजन लेते हैं। इसको हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर 8 में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया। अब क्वेश्चन नंबर 9 क्या आ गया? सेम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को एक्सप्लेन करना है, मतलब एक कंज्यूमर के मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल तक पहुँचने के प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है, लेकिन यहाँ पर क्या, in the case of single commodity. बच्चे अब आपके माइंड में चल रहा होगा सर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम तो समझ में आ गया कि मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन, बट सर ये सिंगल कमोडिटी क्या है? तो बच्चे सिंगल कमोडिटी क्या है? कई बार ऐसा होता है कि हम एट अ टाइम दो कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहे होते हैं, LIKE समोसा और पेप्सी। तो यहाँ पे सिंगल कमोडिटी स्पेसिफिक मेंशन इसलिए किया है कंफर्म करने के लिए कि आप एट अ टाइम एक ही कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहे हैं। वो कुछ भी हो सकता है, आप अपने फेवरेट कुछ भी ले लीजिए, आप आइसक्रीम ले लीजिए, आप कोल्ड ड्रिंक ले लीजिए, आपका जो दिल करे आप उस कमोडिटी को सेलेक्ट कर लीजिए। एट अ टाइम कंज्यूमर एक सिंगल कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहा है और कंजम्पशन करते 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 उसको कब मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, कब वो इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आ जाएगा, ये इसको एक्सप्लेन करना है 5 मार्क्स में। क्लियर है? और इस क्वेश्चन को एग्जाम में दूसरे तरीके से भी पूछा जाता है, ये कि explain the market price of good, how does a consumer decide as to how many units of that good to buy. मतलब कि क्वेश्चन नंबर, इस क्वेश्चन को ऐसे पूछ सकते हैं कि किसी कमोडिटी का अपना एक मार्केट में प्राइस है, तो इसका मार्केट में प्राइस होता है, तो हम कैसे डिसाइड करते हैं कि हम इसकी कितने यूनिट को बाय करें। आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं तो हम ये डिसीजन कैसे लेते हैं कि आइसक्रीम की कितने यूनिट, समोसा का कंजम्पशन कर रहे हैं तो हम कैसे ये डिसीजन लेंगे कि इसके कितने यूनिट। अगर आप वाटर ड्रिंक कर रहे हैं तो आप कैसे डिसीजन लेंगे कितने गिलास वाटर के ड्रिंक करेंगे। चपाती का कंजम्पशन कर रहे हैं तो कितनी चपाती कंजम्पशन करेंगे। तो आप किसी के मार्केट प्राइस गिवन है और उस प्राइस पर आप ये डिसीजन कैसे करते हैं कि इसके कितने यूनिट का कंजम्पशन हम करेंगे। बेसिकली प्रैक्टिकल लाइफ में जाएँ तो सुबह भी आप कंजम्पशन करते टाइम पे डिसाइड करते हैं कितने यूनिट्स, दिन में भी आप ये डिसीजन लेते हैं, नाइट में भी आप ये डिसीजन लेते हैं, बाहर कहीं जाते हैं ये डिसीजन भी लेते हैं। मतलब लाइफ टाइम तक अभी तक आप ये डिसीजन दिन में कई बार लेते आए हैं कि मैं किस यूनिट का कितनी, किस कमोडिटी की कितनी यूनिट का कंजम्पशन करूँगा। यही आपके एग्जाम में आ गया। आप डिसीजन तो लेते हैं, हमें भी मालूम आप डिसीजन लेते हैं, बट वो डिसीजन किस बिहाफ पे लेते हैं, कैसे लेते हैं, जरा एक्सप्लेन करना है इसको। 5 मार्क्स में पूछ लिया मैंने आपसे आपकी यही बात को एक्सप्लेन करना है इसको। बड़ा इंटरेस्टिंग है या नहीं है क्वेश्चन?
क्लियर है? अब बच्चे जरा इसका आपके माइंड में क्वेश्चंस आया है कि सर डिसीजन तो लेते हैं बट क्यों डिसीजन लेते हैं, और मैंने आपसे क्वेश्चन पुट करा तो आपके माइंड में एक सिंगल आंसर आया होगा, मुझे पता है क्या आंसर आया होगा, मैं आपके मन की बात समझ सकता हूं क्या आया होगा। आपके माइंड में ये आया होगा सर हमारे नीड्स पे डिपेंड करता है ना सर, सर नीड्स ज्यादा होती है तो ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर लेते हैं और नीड्स कम होती है तो हम कम यूनिट्स का डिपेंड कंजम्पशन करते हैं। तो ये सब कुछ बेसिकली हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है कि हम कितने यूनिट का कंजम्पशन करेंगे, आपके नीड्स पे डिपेंड करता है। आपने ऐसा कहा, चलिए अगर आपका ये मानना है तो आपको मैं एक एग्जाम्पल से इस चीज को मैं जरा लेता हूं। आपने कहा है, इस पे आप अड़े रहना, बाद में नहीं पलटना। आपने, आपने क्या कहा कि हमारी नीड्स पे हम ये डिसाइड करते हैं कि हम किसी भी कमोडिटी के कितने यूनिट्स का कंजम्पशन करेंगे। ठीक है बच्चे, अगर आपका ऐसा मानना है तो देखिए मैं आपको आपके डिसीजन से कैसे मोड़ता हूं। फॉर एग्जाम्पल आप आइसक्रीम के कंजम्पशन के लिए गए और आपने पूछा कि आइसक्रीम कितने की है, तो ट्वेंटी रुपीज की आइसक्रीम है, बीस रुपए का एक कंजम्पशन करते हो और एक कंजम्पशन करने के बाद बस बीस रुपए पे करा और अपने घर आ गए। ये सिचुएशन रही आपकी आज की। क्लियर है? नेक्स्ट डे आप वहीं पे जाते हैं कि नेक्स्ट डे छोड़िए, मैं उसी टाइम की बात कर दूं, क्या वो आइसक्रीम दो रुपए की होती तो क्या आप एक आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद घर चले जाते? क्या आप घर चले जाते एक आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद? बताइए, नहीं जाते। अगर वो दो रुपए की आइसक्रीम होती तो आप एटलीस्ट फोर टू फाइव ice cream आप कंजम्पशन करके ही घर जाते। तो अगर आपके नीड्स पे डिपेंड करता है तो आइसक्रीम के रेट कम हो जाने से क्या स्टमक का साइज बड़ा हो गया? पहले तो आपको नीड्स नहीं थी, बीस रुपए तो एक खा के घर जा रहे थे, बड़ी कम नीड्स थी। ये दो रुपए होने से आपकी नीड्स कैसे बढ़ गई? ये चमत्कार कैसे हुआ आपके अंदर? अगर आपके नीड्स से आप ये डिसाइड करते हो आप कितनी यूनिट का कंजम्पशन करोगे, तो अगर आप बीस रुपए में एक आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हो तो आप दो रुपए में भी एक ही आइसक्रीम का कंजम्पशन करते हैं अगर आपकी नीड सेम है तो। लेकिन दो रुपए में तो आप ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर रहे हो। जनरली हम ऐसा ही करते हैं ना, हम ऐसा ही करते हैं ना। तो ये बात तो कहना गलत है कि हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, कहीं ना कहीं हम उस कमोडिटी की प्राइस पे भी डिपेंड करता है कि हम उसकी कितने यूनिट का कंजम्पशन करेंगे। क्लियर है? तो आप कमोडिटी के प्राइस को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं, उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। मेरी बात समझ में आई नहीं है आपको? कैसे इसका इंपॉर्टेंट रोल रहता है वो जरा देखिएगा, इस चीज को जरा आप समझिएगा कैसे आप करते हैं। बेटा कभी भी अपनी लाइफ में ना पैसे जब खर्च करते हैं ना किसी भी चीज के ऊपर, तो मनी फॉर द वैल्यू आप रिकवरी कर रहे नहीं कर रहे, ये हमेशा हम एनालाइज करते हैं कि जो पैसे मैं खर्च कर रहा हूं क्या इतने मुझे बेनिफिट मिल रहा है नहीं मिल रहा है सामने से, तभी इसको देखते हुए हम पैसा खर्च करते हैं, है ना। कभी भी अगर आप एक रुपया तक खर्च करते हैं तो मनी फॉर द वैल्यू आप जरूर मेजर करते हैं कि भैया इतना रिटर्न आ रहा है नहीं आ रहा है सामने से, इसके वैल्यू के इक्वल रिटर्न आ रहा है नहीं आ रहा है सामने से। अगर हमें लगता है मैं जो खर्च कर रहा हूं इतना मुझे कुछ सामने से मिल नहीं रहा है, तो क्या कभी हम उसको परचेज करेंगे, उस पर कभी हम एक्सपेंड करेंगे? कभी नहीं। एक कंज्यूमर का हमेशा नेचर क्या रहता है, जब वो मनी दे रहा है, पैसे दे रहा है, तो मनी फॉर द वैल्यू वो रिकवर करेगा ही करेगा, अदरवाइज वो परचेज करने का डिसीजन नहीं लेगा। ये कंज्यूमर का नेचर होता है। क्लियर है? इस नेचर को तो आप अच्छे से समझ गए। तो बच्चे क्या होता है जरा समझिएगा जरा इस चीज को। जब है ना हाई प्राइस होती है, काफी अपर लेवल प्राइस होती है, बीस रुपए की एक आइसक्रीम है, तो मैंने बीस रुपए ट्वेंटी रुपीज पे करा और एक आइसक्रीम का कंजम्पशन करा, मेरी नीड्स सेटिस्फाइड कुछ लेवल तक हुई है। अब ऐसा नहीं है कि मेरा बिल्कुल ही आइसक्रीम खाने का मन नहीं है, मेरे आइसक्रीम खाने का मेरा अभी भी मन है, अभी भी मेरा मन था, लेकिन मैं खाऊंगा नहीं। क्यों? क्योंकि यार बीस रुपए देने पड़ेंगे और आइसक्रीम वही है, तो अब मैं इसका कंजम्पशन नहीं करूंगा। अब आप सोचेंगे है ना बच्चे, नहीं करेंगे ना, सेकंड में बीस रुपए पे करने पड़ेंगे। तो आपके माइंड में एक आ, बात आई है कि अब हम नहीं पे करेंगे। तो मेरा सवाल है ना, आप क्यों नहीं पे करोगे? पहले भी तो कंजम्पशन करने वाले आप ही थे, पहले भी तो आइसक्रीम सेम वही थी, पहले भी तो प्राइस वही था। जब आप पहले परचेज कर सकते थे तो सेकंड टाइम में आपने बीस रुपए रेट होने के बाद दूसरी आइसक्रीम क्यों नहीं कंजम्पशन करा? कह रहे नहीं दूसरी में वो फायदा नहीं है ना। अरे फायदा नहीं है, क्या बात कर रहे हो आप? पहली आइसक्रीम भी तो वही है ना, जब पहले बार में आपके सामने फायदा था तो दूसरी बार में फायदा क्यों नहीं है? रेट तो वही है, आइसक्रीम वही है, सब कुछ सेम है, तो पहले क्यों लिया आपने जब फायदा नहीं था तो? अब सेकंड आइसक्रीम पे क्यों कह रहे हो फायदा नहीं है? क्योंकि because of law of diminishing marginal utility, कि जैसे ही हम किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन कंटिन्यूअसली करते चले जाते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है, क्योंकि हमारे, हमारा जो सेटिस्फेक्शन लेवल है, हमें कितना मजा आने वाला है, हम कितना एंजॉय करने वाले हैं, ये हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। बहुत तेज प्यास लग रही है तो एक गिलास पानी आपको बहुत एंजॉय करवाएगी, बहुत तेज भूख लग रही है वो एक चपाती बहुत एंजॉय करवाएगी, प्यास नहीं लग रही है सेम ग्लास ऑफ वाटर आप उतना एंजॉय नहीं कर पाएंगे, उतना सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा। तो हायर सेटिस्फेक्शन लेवल कब मिलता है आपको? जब आपकी नीड्स हायर होती है। और लोअर लेवल सेटिस्फेक्शन लेवल कब मिलता है? जब आपकी नीड्स लो होती है। और जब आपको नीड्स ही नहीं होती है तो सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलता है। तो जब आपने फर्स्ट आइसक्रीम ट्वेंटी रुपीज में कंजम्पशन करा है, मुझे पता है आपको दूसरी आइसक्रीम कंजम्पशन करने का मन है, आप चाहते हैं एक और आइसक्रीम हो जाए, लेकिन बीस रुपए को देख करके आप रुक गए। जब आप बीस रुपए को देख के रुक गए तो आप पहले क्यों नहीं रुके? क्यों? क्योंकि पहले आपकी जो नीड्स का लेवल था ना, उसके अकॉर्डिंग आपका सेटिस्फेक्शन का भी हायर लेवल होगा। तो ट्वेंटी रुपीज पे कर रहे हो, कर देते हैं पे, मजा भी तो बहुत आएगा। क्या दूसरी आइसक्रीम में मजा नहीं आएगा? आएगा। दूसरी आइसक्रीम में क्या सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा? मिलेगा। बट एक आइसक्रीम के कंजम्पशन करने के बाद आपकी नीड्स का कुछ पार्ट फुलफिल हो, फुलफिल हो चुका है, अब आपके नीड्स उतनी है नहीं, नीड्स पहले से कम रह गई है, तो आपको वो सेम क्वालिटी पहले से कम सेटिस्फाइड करेगी। पेमेंट पहले जितना मैं दूं, मजा पहले से कम आए, तो मैं क्या सोचूँगा, मजा तो आएगा बट बीस रुपए दे रहा हूँ ना, तो बीस रुपए पहले तो बहुत मजा आया था, बहुत नीड्स थी, बड़ा मन कर रहा था, अब एक आइसक्रीम कंजम्पशन कर चुका हूँ मैं, अभी भी मजा आएगा, बट बीस रुपए से कंपेयर करूँ तो शायद उतना मजा नहीं आएगा जितना कि मैं पे कर रहा हूँ। देन आप डिसीजन लेंगे money for the value second ice cream नहीं है, मन तो कर रहा है लेकिन मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, जो पे कर रहा हूँ उसकी रिकवरी नहीं कर पाऊँगा। एज अ रैशनल कंज्यूमर आप डिसीजन लेंगे, नहीं भाई मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, मैं बाय नहीं करूँगा। क्लियर है? समझ आया आपको? क्लियर है बच्चे? चलिए मैं एक अगला एग्जांपल लेता हूँ। दो रुपए का आइसक्रीम है, एक आइसक्रीम कंजम्पशन करा आपने, बड़ा मजा आया, अब भैया अगली आइसक्रीम भी दे दो। क्यों भाई? अरे क्यों ले रहे हो? Because of law of diminishing marginal utility applicable यहाँ नहीं हो रहा है क्या? यहाँ सेकंड आइसक्रीम से कम मजा नहीं आ रहा है क्या आपको? सर मजा तो आ रहा है और पहले से कम भी आ रहा है, एप्लीकेबल भी हो रहा है, तो क्यों ले रहे हो, क्यों खर्च कर रहे हो इस पे? कह रहा, सर पहले से मजा कम आ रहा है लेकिन दो रुपए से तो ज्यादा ही आ रहा है, दो रुपए पे कर रहा हूँ लेकिन जो मुझे मजा आएगा दो रुपए से ज्यादा ही आएगा, दो रुपए से ज्यादा की रिकवरी तो मुझे मैं करूँ, कर ही रहा हूँ, दो रुपए में जाता क्या है अगर एक आइसक्रीम और मिल रही है तो। तो कहीं ना कहीं जो आप पे कर रहे हैं उससे ज्यादा का आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो आप कंजम्पशन करेंगे, मनी फॉर द वैल्यू मिल रहा है, कंजम्पशन करेंगे। सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम करा, थर्ड, अरे थर्ड भी कंज्यूम कर रहे हो, क्या बात है, कमाल कर रहे हो, पहले तो एक पर रुक गए थे, आज तीसरी आइसक्रीम चला दिया आपने, तो थर्ड आइसक्रीम आज क्यों? सर थर्ड में भी मेरा जो सेटिस्फेक्शन है पहले से भी कम मजा आ रहा है, पर सर जो भी आ रहा है ना दो रुपए से ज्यादा ही आ रहा है, मनी फॉर द वैल्यू है, दो रुपए में जाता ही क्या है, रिकवरी तो उससे ज्यादा ही है, तीसरी भी खाएँगे हम, चौथी भी खाएँगे, वाह भी वाह कमाल कर दिया, पांचवी भी खा ली। ये है पेमेंट, ये है satisfaction level, then satisfaction level, third पे सेटिस्फेक्शन लेवल, फोर्थ पे सेटिस्फेक्शन लेवल एंड फिफ्थ पे सेटिस्फेक्शन लेवल। क्योंकि जब आपने फर्स्ट कंजम्पशन करा तो पेमेंट ये करा, सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिला, और जब आप सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हो तो पेमेंट यही सेम कर रहे हो, बट सेटिस्फेक्शन लेवल आपका फॉल हो गया because of law of diminishing marginal utility, लेकिन आपके पेमेंट से तो ज्यादा ही है।
जब थर्ड आइसक्रीम आप कंज्यूम कर रहे हैं तो भी आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम हुआ because of law of diminishing marginal utility, but money for the value है, पेमेंट ज्यादा है तो आप कंजम्पशन करेंगे। देन फोर्थ भी आपका ज्यादा है एंड फिफ्थ में भी आपके पास पे क्या आ गया, इक्वल। सिक्स क्यों नहीं कंज्यूम करा? नहीं भाई अब नहीं, अब नहीं कर रहा। अरे दो रुपए का ये कर लो, क्या हुआ बेटा, दो रुपए का ही तो है, कर लो, सिक्स भी कर लो, सेवन भी कर लो, एट भी कर लो, कर दो दुकान खाली, क्या हुआ, दो रुपए का ही तो है। क्योंकि सर कैसी बात कर रहे हो, आपने तो पहले पढ़ाया है because of law of diminishing marginal utility एक टाइम ऐसा आता है, एक स्टेज ऐसा आता है, एक सिचुएशन ऐसी आती है कि कंज्यूमर की नीड्स पूरी की पूरी फुलफिल हो जाती है, कंज्यूमर पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हो जाता है। जब उसकी नीड्स ही नहीं रहती है तो वो सेम क्वालिटी उसको कुछ भी सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं दे रहा है, मजा मुझे कुछ भी नहीं आ रहा है। एक, एक स्टेज पे जाकर के मेरा इससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल बिल्कुल ही खत्म हो चुका है, अब मुझे मजा नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है भैया अब आपको मजा? क्या आइसक्रीम चेंज कर दी है क्या? क्या प्लास्टिक की आइसक्रीम कर दी है क्या? अब मजा क्यों नहीं आ रहा है? नहीं सर आइसक्रीम तो वही है सर, लेकिन सर कंजम्पशन करते करते हमारी नीड्स भी तो फुलफिल होती चली जाती है, और एक टाइम ऐसा होता है कि हमारी नीड्स कंप्लीटली फुलफिल हो जाती है, फिर जब हमारी नीड्स ही नहीं है तो सेम क्वालिटी हमें कोई सेटिस्फाइड करेगा ही नहीं। तो कोई नहीं, कर लो, दो रुपए का तो है। नहीं सर दो रुपए का है तो क्या दो रुपए से फेंक थोड़ी नहीं देंगे हम। देखिए कंज्यूमर कैसे डिसीजन ले रहा है कि उसे कितने यूनिट को बाय करना चाहिए। वो जब जो पे कर रहा है अगर उससे ज्यादा उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, पेमेंट से ज्यादा मिल रहा है, वो कंजम्पशन कंटिन्यू रखेगा, और पेमेंट के इक्वल जब सेटिस्फेक्शन लेवल आएगा तो वो स्टॉप करेगा, वो स्टॉप करेगा उस सिचुएशन में कि पेमेंट ये रहा अब ये रहा, वो वहाँ पे स्टॉप कर देगा, क्योंकि इसके बाद अगर उसे कंजम्पशन कराना तो पेमेंट तो सेम ही करना है, बट सेटिस्फेक्शन लेवल नीचे चला जाएगा, मनी फॉर द वैल्यू नहीं आएगा। तो कंज्यूमर कब तक परचेस करता रहता है? जब तक कि उसकी पेमेंट के इक्वल उसको सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिल जाती है। तो जो वो प्राइस पे कर रहा है और जो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, जब दोनों इक्वल आ जाए तो कंज्यूमर रुक जाता है, ठहरो रुको, क्योंकि इसके बाद भी यही पेमेंट जानी है, बट मजा इससे कम आना है because of law of diminishing marginal utility. तो क्वेश्चन मेरा क्या था, explain the market price of good, how does a consumer decide as to how many units of that good to buy. Consumer कैसे डिसाइड करता है? तो पेमेंट और उससे मिलने वाले सेटिस्फेक्शन लेवल के हेल्प से वो डिसाइड करता है। तो जो पेमेंट कर रहा है अगर उससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करेगा, पेमेंट के इक्वल सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है देन वो कंजम्पशन को स्टॉप कर लेगा, क्योंकि उसके बाद कंजम्पशन करता तो पेमेंट तो सेम ही जाना है, but because of law of diminishing marginal utility उससे नेक्स्ट टाइम मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये बच्चे मैंने एक वर्बली प्रैक्टिकल एग्जांपल तो समझाया। पहले मैं आपको क्वेश्चन के अंदर आप पहले रम जाइए, क्वेश्चन क्या है।
क्लियर है? उसके बाद आप इसके आंसर पर आएंगे। Explain why the price which a consumer is willing to pay for a good equals to the marginal utility. Marginal utility in sense of satisfaction level of the consumer. Clear है? तो सेटिस्फेक्शन लेवल को यहां पे क्या कह रहे हैं हम? Marginal utility. तो बच्चे क्या है? Explain why the price which a consumer is willing to pay for a good equal to the marginal utility of that good when purchasing a good. क्यों एक कंज्यूमर जो पे कर रहा है उसके इक्वल ही जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है उतना ही वो पे करना चाहता है, जिससे कि उसका इक्विलिब्रियम स्टेज पर आ जाए, कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। क्लियर है बच्चे? इस सिचुएशन को क्यों होता है? तो अब इसके आंसर के लिए आप मिस कर रहे होंगे इसका आंसर कैसा होगा। तो पहले मैंने क्वेश्चन एक्सप्लेन करिए, कर लिया। अब देखेंगे इसके नेक्स्ट में कि इसके आंसर को मैं इसी जो अभी मैंने वर्बली एक्सप्रेस करने की कोशिश की है आपको, ये आपका 5 से 10% भी अगर क्लियर है तो कोई बात नहीं। किसी भी मु-, किसी भी स्टोरी को किताब में पढ़ना एक अलग बात होता है, जाके थिएटर पे देखना एक अलग चीज होती है। अब इसके आंसर पे ना मैं आपको थिएटर में दिखाऊंगा, मतलब कि मैं एक इमेजिनरी शेड्यूल लेकर के उस शेड्यूल में समझाने की कोशिश करूंगा मैं क्या कह रहा था, मैं डायग्राम समझाने की कोशिश करूंगा मैं क्या कह रहा हूं, मैं थ्योरी को दोबारा अगेन रिपीट करूंगा मैं क्या कह रहा हूं, कुछ अजम्पशंस लेंगे। तो आइए अब चलते हैं हम इसके आंसर की तरफ। हाँ जी बच्चों, अब इसी थ्योरी को हम बिल्कुल डिटेल में एक शेड्यूल के हेल्प से समझते हैं। बच्चे इस थ्योरी में जैसा कि आपको मैंने अभी समझाया है कि एक कंज्यूमर जब भी किसी कमोडिटी का कंजम्पशन करता है तो वो कैसे डिसाइड करेगा कि वो उस कमोडिटी के कितने यूनिट को कंज्यूम करे। तो आपको ये चीजें क्लियर हो चुकी हैं कि ये सिर्फ उसकी नीड्स पे ही डिपेंड नहीं करता है, ये उस कमोडिटी के प्राइस पर भी डिपेंड करता है। क्लियर है बच्चे? इसीलिए जब हम एज अ कंज्यूमर हमेशा हमारे एफर्ट्स, हमेशा हमारी कोशिश यही रहती है कि मनी फॉर द वैल्यू हम ले पाए, मतलब कि जो हम खर्च कर रहे हैं, जो हम पेमेंट कर रहे हैं, उतना तो एटलीस्ट सामने से हम रिकवर करें, तभी हम उसका कंजम्पशन करते हैं। अगर हमें ये रियलाइज होता है कि यार मैं जो पे कर रहा हूं उतना सामने से इसकी रिकवरी नहीं हो पाएगी, भले ही मुझे इसकी नीड है बट मुझे पेमेंट ज्यादा लग रही है उसके रिकवरी से, तो उस सिचुएशन में हम इसको परचेज करने का डिसीजन नहीं लेते हैं। और जब हमें लगता है कि मैं जितना पे कर रहा हूं सामने उससे ज्यादा मुझे यहां पर रिकवरी मिल रही है, मेरे पेमेंट से ज्यादा का मुझे वैल्यू मिल रहा है सामने से, तो हम हंसी हंसी खुशी खुशी आगे उस यूनिट का कंजम्पशन करने के लिए हम रेडी रहते हैं। इसलिए बच्चे ये चीज देखने को मिलती है कि जब 20 रुपीज प्राइस आइसक्रीम का था तो आपने क्या करा, एक आइसक्रीम कंज्यूम किया, आपका ये सेटिस्फेक्शन लेवल था।
मैं, आप दूसरी आइसक्रीम क्यों नहीं कंज्यूम कर रहे हो जब आइसक्रीम सेम है, जबकि पहले भी तो बीस रुपए का था तो पहले तो कंज्यूम करा, बट सेकंड आइसक्रीम क्यों नहीं कंज्यूम कर रहे हो? क्योंकि बच्चे because of law of diminishing marginal utility आप किसी भी यूनिट का कंजम्पशन कंटिन्यूअसली करते हो तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है, क्योंकि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। और जैसे ही आप फर्स्ट आइसक्रीम को कंज्यूम कर लेते हैं तो आपकी नीड्स पहले से कम रहती है, इसलिए अब आप पे तो इतना ही करेंगे लेकिन सेकंड आइसक्रीम से आपको सेटिस्फेक्शन लेवल जरूर मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, बट आपके पेमेंट के कंपेरेटिवली पहले तो इतना मिला, अब सेकंड पे सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो जाएगा। तो पेमेंट और अपने सेटिस्फेक्शन लेवल के बीच कंपेयर करोगे अगर आप, तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल तो रहा है, आप एंजॉय करते रहे हो, बट आपका मनी फॉर द वैल्यू नहीं लग रहा है, ये जो पेमेंट कर रहे हो उससे कम मिल रहा है। तो इस सिचुएशन में आपका मन होते हुए भी आप ड्रॉप कर देंगे, आप इसका परचेस करने का डिसीजन नहीं लोगे। लेकिन जैसे ही प्राइस अगर टू रुपीज हो आइसक्रीम का, तो सेटिस्फेक्शन लेवल ये रहा, देन सेकंड आइसक्रीम से सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा, मैं मानता हूं, लेकिन जब मनी फॉर द वैल्यू है जो आप पे कर रहे हो टू रुपीज, इससे ज्यादा ही तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है। इसलिए बच्चे सेकंड आइसक्रीम पर आप जो है कंजम्पशन करेंगे, आपका satisfaction level because of law of diminishing marginal utility यहां पर भी एप्लीकेबल है, यहां पे सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो गया, बट कंपेयर करें प्राइस से तो ज्यादा ही है, मनी फॉर द वैल्यू है, परचेस करेंगे, थर्ड भी परचेस करेंगे एंड फोर्थ भी परचेस करेंगे। फोर्थ कंजम्पशन करने के बाद अब आगे आप एक टाइम आएगा आप रुक जाओगे। अब क्यों रुक गया, अभी भी तो दो रुपए का प्राइस है, आइसक्रीम वही है, क्योंकि धीरे धीरे कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करते करते आपका सेटिस्फेक्शन लेवल इतना लो हो चुका है, अगर अब आप कंजम्पशन करेंगे तो और कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, अब तो दो रुपए से भी कम मिलेगा, अब आपको दो रुपए ज्यादा लगने लग जाएंगे। पहले दो रुपए कम लग रहे थे आपको क्योंकि आपको उससे रिकवरी ज्यादा मिल रही थी, पर बाद में आपको दो रुपए ज्यादा लगने लगे क्योंकि अब आपको because of law of diminishing marginal utility आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो गया। तो अब आपका जो है न-, दो रुपए ज्यादा लग रहे हैं, आप स्टॉप कर देंगे। तो बेसिकली आप कंजम्पशन करते चले आ गए। तो बेसिकली कंज्यूमर कहां तक कंजम्पशन करता है, जब वो प्राइस को पे करता है और उससे ज्यादा अगर उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो वो कंजम्पशन कंटिन्यूअसली कंटिन्यू रखेगा। जब प्राइस के इक्वल उसका सेटिस्फेक्शन लेवल आता है तो वो स्टॉप कर देगा, क्योंकि वो समझ जाता है इसके बाद प्राइस तो यही पे करना है मुझे, लेकिन सेटिस्फेक्शन लेवल उससे कम हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया? क्लियर है बच्चे? तो एक कंज्यूमर थ्योरी में हमने इस चीज को पढ़ते हुए हम आगे अब कंटिन्यू कर रहे हैं। थ्योरी में अभी तक क्या चीज आपके माइंड सेट किया है मैंने, ये कि कंज्यूमर जितना पे करता है उतने के इक्वल अगर सेटिस्फेक्शन लेवल मिल जाए तो वहां पर वो स्टॉप कर देता है, बस अब मैं इसके इतने यूनिट को कंज्यूम करूंगा। कंज्यूमर एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाता है। क्लियर है? क्योंकि वो स्टॉप कर देता है अब आगे कंजम्पशन को करना।
क्लियर है बच्चे? तो consumer equilibrium in the case of single commodity को हमने थियोरेटिकल समझा, जरा इसको हम एक शेड्यूल के अकॉर्डिंग समझते हैं, न्यूमेरिकली फॉर्म में समझते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ, ये आपका 5 मार्क्स का तो एग्जाम में इसका इंपॉर्टेंस है ही, बट इस कॉन्सेप्ट पे 3 मार्क्स के भी कई बार न्यूमेरिकल बन जाते हैं। तो आइए शेड्यूल को अच्छे से बड़े एंजॉय करके इसको समझते हैं। एक बच्चे मैंने आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए एक शेड्यूल लिया है जिससे कि इसी थ्योरी को अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन करूँ। बच्चे क्या है इसमें, सबसे पहले यूनिट्स ऑफ एक्स, कोई एक पर्टिकुलर कमोडिटी का आप कंजम्पशन कर रहे हैं, लेट कर लीजिए आप आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हैं, क्लियर है? तो आप आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हैं तो ये उसकी यूनिट्स है कि first ice cream, second ice cream, third ice cream, fourth ice cream, fifth ice cream and six ice cream. Clear है? अब अब बच्चे अगर आप किसी भी कमोडिटी को परचेज करोगे तो उसकी अपनी एक प्राइस भी होगी। तो आइसक्रीम की प्राइस, ये एक्स कमोडिटी जिसको मैं आइसक्रीम बोल सकता हूँ या कुछ भी बोल सकते हैं आप, इसकी प्राइस क्या है? इसकी प्राइस बच्चे टेन रुपीज है। तो ten rupees, ten rupees, ten rupees. अब आपको तो पता ही है बच्चे कि आपका, आपको नेक्स्ट आइसक्रीम से भले ही लास्ट के कंपेरेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा हो, तो ऐसा तो आप नहीं कह सकते कि आप जो है आइसक्रीम के रेट कम कर लीजिए क्योंकि मुझे कम मजा आ रहा है। नहीं ना, वो तो आपका रेट फिक्स रहेगा, रेट उतना ही रहेगा। अगर आपको उससे कम मजा आ रहा है तो वो फिर आपको फ्री में नहीं मिलने लग जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं ना? तो इसलिए फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम करोगे तो वो भी दस रुपए का, सेकंड से भले ही कम मजा आए आपको, मैं मानता हूँ, लेकिन वो भी आपको दस रुपए का ही रहेगा। एंड थर्ड आइसक्रीम से भी आपको दस रुपए का रहेगा। और बच्चे इसी तरीके से फोर्थ आइसक्रीम भी आपका दस का रहेगा और फिफ्थ आइसक्रीम भी ten rupees and six ice cream भी टेन रुपीज। तो प्राइस तो कांस्टेंट रहने वाला है आपका। अब बच्चे बात करते हैं हर एक सिंगल आइसक्रीम आपको कितना सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, इसकी बात करते हैं। तो फर्स्ट आइसक्रीम आपको ट्वेंटी यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है in the terms of utils, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल को हम किसमें एक्सप्रेस करते हैं, किस यूनिट में एक्सप्रेस करते हैं, यूटिल्स में, इसलिए लिखा है मार्जिनल यूटिलिटी। इसको आप बोल सकते हो satisfaction level from each single last unit, और भी किसमें, यूटिल्स में। तो फर्स्ट आइसक्रीम का कंजम्पशन करने के बाद आपको काफी अच्छा लगा क्योंकि आपकी नीड भी काफी अच्छे लेवल की थी, तो आपको ट्वेंटी यूटिल्स मिला। अब बच्चे सेकंड आइसक्रीम का आप कंजम्पशन कर रहे हैं तो सेकंड आइसक्रीम के कंजम्पशन से आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो आपको सिक्सटीन यूटिल्स मिला, सोलह, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन अगर आप कंटिन्यूअसली करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है।
और जैसे ही हम एक यूनिट का कंजम्पशन करते हैं तो हमारे नीड्स का कुछ पार्ट फुलफिल हो जाता है। क्लियर है? और सेकंड टाइम पे उतनी नीड्स नहीं रह जाती है, तो same quality, same consumer, same price होने के बाद भी हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है। तो इसलिए आपको यहाँ पे पता लग रहा है कि सेकंड आइसक्रीम से आपका satisfaction level last ice cream के कंपेरेटिवली कम है, 16 यूटील्स है। थर्ड आइसक्रीम कंजम्पशन करोगे तो दो आइसक्रीम कंजम्पशन करने के बाद आपकी नीड्स और फुलफिल हो चुकी है, अब आपकी नीड्स पहले से और कम रह गई है, इसलिए थर्ड आइसक्रीम आपको और कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, 10 यूटिल्स। एंड फोर आइसक्रीम आपको और कम देगी, 4 यूटिल्स। और इसी तरीके से एक टाइम ऐसा आ जाएगा जब आपकी नीड्स पूरी तरीके से फुलफिल हो जाएगी, आपको ले, आइसक्रीम को लेकर के कोई नीड्स उस टाइम पे नहीं रहेगी, तो आप उस आइसक्रीम का कंजम्पशन करें तो उसकी पेमेंट तो उतनी ही करनी पड़ेगी, पर आपको उससे कुछ मजा नहीं आएगा, जीरो यूटिल। और इसके बाद भी अगर आपने कंजम्पशन करा तो आपकी हेल्थ पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। जो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल है, जो मार्जिनल यूटिलिटी है, वो डिसयूटिलिटी में आपका कन्वर्ट हो सकता है, इसलिए वो माइनस में रिप्रेजेंट करा कि इसके बाद आप कंजम्पशन करने की कोशिश मत कीजिएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? कोई डाउट? अब बच्चे, अब आप यहां देखें तो यहां पर आपके पास में एक है marginal utility in terms of rupees. अब सबसे पहले बच्चे यहां पर हमें कंपेयर करना है कि मैं पे क्या कर रहा हूं और मैं रिकवर कितना कर रहा हूं। जब तक इन दोनों में कंपेयर नहीं करेंगे तब तक हम ये डिसीजन नहीं ले पाएंगे कि कहां पर मेरे लिए बेनिफिशियल है और कहां पर मुझे रुकना चाहिए और कहां पर मेरे लिए नुकसान है। तो कंपेयर करना बड़ा जरूरी है अपनी पेमेंट में और जो सेटिस्फेक्शन लेवल में। लेकिन बच्चों जरा मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जरा मेरे सवाल का आप जवाब दे दीजिए। अब मेरा क्वेश्चन ये है, जरा बताइए 2 केजी ज्यादा होता है या 2 आवर ज्यादा होता है, 2 किलोग्राम ज्यादा होता है या 2 घंटे ज्यादा होते हैं? आप कहेंगे सर इसमें तो कंपैरिजन पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि 2 केजी अलग है यूनिट, वो केजी है और 2 आवर एक टाइम है, एक वेट है और एक टाइम है, इनके बीच में तो कोई कंपैरिजन है ही नहीं, कोई कंपैरिजन बन ही नहीं सकता, तो हम कैसे बता दें कि ज्यादा है या कोई कम है? बिल्कुल करेक्ट आपने रिप्लाई करा है। ऐसे ही बच्चे जरा अब आप बता दो मुझे कि जो हम पे कर रहे हैं वो क्या पे कर रहे हैं? रुपीस, रुपया पे कर रहे हैं, रुपया। और मिल क्या रहा है हमें? यूटिल्स, सेटिस्फेक्शन लेवल यूटिल्स। तो जो मैं पे कर रहा हूं रुपीस, जो मुझे मिल रहा है यूटिल्स, तो मैं कैसे कंपेयर करूं कि मेरे पैसे के इक्वल सेटिस्फेक्शन लेवल है या नहीं है, मनी फॉर द वैल्यू है या नहीं है, क्योंकि वो एक अलग यूनिट है यूटिल्स और ये एक अलग यूनिट है रुपीस, तो कैसे कंपेयर करेंगे जरा ये बताएं।
अब गोल्ड है और एक रुपया है, दोनों के बीच में कंपेयर कैसे करेंगे? तो आप गोल्ड को रुपीस के फॉर्म में कन्वर्ट करोगे कि अगर इतना गोल्ड है तो ये इतने रुपए का हुआ और ये इतने रुपए है, तो कंपेयर कर पाओगे जी इनमें ज्यादा वैल्यू किसकी है। तो यहाँ पर एक नीड आपके लिए आ चुकी है, एक रिक्वायरमेंट डेवलप हो चुकी है। वो क्या कि आप पे तो रुपीस कर रहे हो, रिकवर यूटिल्स कर रहे हो, इस यूटिल्स को आप रुपीस में कन्वर्ट कर दो, ऐसे यूटिल्स को आप रुपीस में कन्वर्ट कर दो। कैसे कन्वर्ट करेंगे? आइए सबसे पहले बच्चे, चलिए मैं एक बात बोलूं आपसे, कोई भी एक आपके पास में मेटल है, फॉर एग्जांपल सुनिएगा, कोई एक मेटल है आपके पास में, टेन रुपीज केजी है वो मेटल मार्केट में, टेन रुपीज का वन केजी, उस मेटल के वन यूनिट का रेट बता रहा हूं मैं, वन केजी टेन रुपीज का है। आपके पास में एट केजी मेटल है, वो eight KG, one KG ten rupees का है, एट केजी है। तो बताओ आप कितनी वैल्यू लेके, आप क्या वर्थ रेट लेके घूम रहे हो? आप बोलेंगे एट्टी रुपीज, अस्सी रुपए। तो आपने क्या करा, उसको मनी के फॉर्म में आपने उसको ट्रांसफर कर दिया है ना, एट्टी रुपीज की चीजें आपके पास में है। ऐसे ही बच्चे यहाँ पर हमें यूटिल्स के बारे में नहीं पता कि यूटिल्स के मनी में क्या वैल्यू है। ये मैं लेट कर लेता हूँ यहाँ पर कि जो यूटिल्स है ना, मान लीजिए कि अगर आपके पास में एक यूटिल है ना, एक यूटिल है, तो समझ जाइए आप एक रुपए के संपत्ति है आपके पास में। मेरी बात समझ रहे हैं? अगर आपके पास में एक यूटिल्स है, कोई अगर एक यूटिल्स लेके घूमेगा ना ऐसे करके कि मेरे पास एक यूटिल्स है, तो मैं कहूँगा अच्छा एक रुपए के मालिक है, क्योंकि एक यूटिल का दाम क्या हुआ, एक रुपए। ये मेरी अजम्पशन थी, ये मैंने आपको समझाने के लिए मान लिया कि यूटिल्स को एक यूटिल का मतलब एक रुपए का मालिक हो गए आप। पाँच यूटिल है आपके पास में, अच्छा पाँच रुपए की चीज है आपके पास में। जैसे होता है ना आज के टाइम पे किसी पे एक तोला सोना हो, अच्छा फिफ्टी फाइव थाउजेंड, पचपन हजार रुपए की चीज है। ऐसे ही यूटिल, एक यूटिल एक रुपए का, ये मेरी अजम्पशन है। तो बच्चे एक रुपए में, वन रुपीस में, फिर से ध्यान सुनिएगा, एक रुपए में, वन रुपीस में जितने भी यूटिल्स, जितना भी सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलता है ना, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम marginal utility in the terms of money कहते हैं। मतलब सेटिस्फेक्शन लेवल रुपया में, सेटिस्फेक्शन लेवल रुपीस में। क्लियर है? तो एक रुपए में जो भी यूटिल्स आपको मिले, जितना भी सेटिस्फेक्शन लेवल मिले एक रुपए में, तो वो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो गया आपका, रुपए में उसको हम एक्सप्रेस करते हैं, marginal utility in the terms of money.
समझ में आया आपको? क्लियर है? अब एग्जाम्पल लेते हैं जरा, आप एक एग्जाम्पल से आप अच्छे से जरा समझने की आप कोशिश करेंगे यहां पर, ठीक है बच्चे? बच्चे बताइए आप marginal utility in the terms of money कैसे कैलकुलेट करते हैं, जरा मुझे बताएं आप। मैंने बीस रुपए खर्च करे, बीस रुपए खर्च कर डाले, एक आइसक्रीम कंज्यूम किया और मैंने कहा सौ यूटिल मिला मुझे, सौ यूटिल मिला मुझे, कितने में? कितने में? बीस रुपए में। कितने में? बीस रुपए में सौ यूटिल मिला। तो मुझे पता करना है एक रुपया में कितने यूटिल मिल रहा है, मतलब एम यू एम। तो आप क्या करेंगे बेसिकली, आप जरा बताएं आप क्या करने वाले हैं। आप बेसिकली क्या करेंगे, आप यही करेंगे कि सौ यूटिल मिला, वो भी कितने रुपए में, बीस रुपए पे करा तब मिला, तो एक रुपए में कितने यूटिल मिल रहा है, फाइव यूटिल, कितने में, वन रुपीज में। तो ये क्या हो गया आपका marginal utility in the terms of money, एक रुपए में कितने यूटिल्स मिल रहा है। तो ये सौ क्या था, सौ था marginal utility in the terms of utils, utils में सेटिस्फेक्शन लेवल। तो marginal utility in utils divided by marginal utility of one rupees. Clear है? तो क्या जाता है आपका एमयू, आपका express in terms of money. Clear है बच्चे? तो आपके पास में marginal utility in the terms of money कैसे आता है आपका, तो marginal utility in the terms of money कैसे आएगा आपका, एमयूएम। क्लियर है बच्चे? तो एमयूएम समझ में आया आपको, MUX divided by MUX divided by price of X, क्योंकि आपका एमयूएक्स ये जो सौ था ना ये, और प्राइस क्या था इसका ट्वेंटी रुपीज, तो एमयूएम मतलब एक रुपए में कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। तो आप क्या करेंगे, MUX upon PX, MUX upon PX, तो क्या आ जाएगा आपका एमयूएम आ जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो ये आपके पास में marginal utility in the terms of money का आपका स्ट्रक्चर है। तो कई बार आ जाता है कि एक रुपए में वन मार्क्स में एक क्वेश्चन आ जाते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन वन मार्क्स में आ जाते हैं कि marginal utility in the terms of money का फॉर्मूला क्या है। एक रुपए में तो कितना मिल रहा है सेटिस्फेक्शन लेवल, कितने रुपए में मिल रहा है, डिवाइड कर दो जी, एक रुपए में इतना मिल रहा है, एमयूएम का फॉर्मूला बन गया, एमयूएक्स इतना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है यूटिल्स में एक्स से, इतने रुपए पे कर रहे थे जी, प्राइस ऑफ एक्स डिवाइड करा जी, एक रुपए में इतना मिल रहा भैया सेटिस्फेक्शन लेवल, तो एमयूएम आ गया। तो एमयूएम का स्ट्रक्चर ये है। क्लियर है बच्चे? तो अब आपको एक बात क्लियर हो चुकी है कि हमें जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है उसको मनी में कन्वर्ट करने से पहले ये तो पता हो कि आपके पास में एक रुपए में कितने यूटिल्स है। मेरी बात समझ में आया आपको? क्लियर है? एक रुपए में कितने यूटिल्स है। अब आप यहां पर देखें, तो आपके पास में प्राइस हो गया। अब मैंने क्या बताया था, आपके लिए चैलेंज क्या है? आपके लिए चैलेंज है कंपेयर करना, क्योंकि आप पे तो रुपीस कर रहे हो और ले यूटिल्स रहे हो, तो कैसे कंपेयर करोगे कि मनी फॉर द वैल्यू है या नहीं है, ज्यादा है या कम है या इक्वल है, कैसे कंपेयर करेंगे? तो हम यहां पर क्या करते हैं, जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला ना हमें यूटिल्स में, इसको हम मनी में ही कन्वर्ट कर देते हैं। अब आप देखिए, आपको 20 यूटिल मिला और कन-, आप 20 यूटिल मिला आपको, और आपको पता है कि एक यूटिल का दाम 1 रुपए हुआ, तो 20 यूटिल आपको मिला, 20 यूटिल, एक यूटिल मतलब 1 रुपए, तो 20 यूटिल तो कितने रुपए हुआ, 20 रुपए का मजा आया। तो अब आपका मजा ये किसमें आ गया, आपका मजा किसमें आ रहा है, ये आपका रुपीज में आ गया, क्योंकि 20 यूटिल मिल रहा है और 1 रुपए में एक यूटिल है। क्लियर है? 1 रुपए में एक यूटिल, तो 20 यूटिल मतलब 20 रुपए, 20 रुपए का मजा आया 20 यूटिल, तो आपको 20 रुपए का आपको यहां पर क्या आया, 20 रुपए का आपको यहां पर बच्चे एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है और 20 रुपए का आपको यहां पर मजा आया है। ये बात समझ में आई या नहीं आई आपको, अब ये बताइए, क्लियर है? तो अब ये भी 20 था, ये भी 20 था, फर्क क्या पड़ गया, ये यूटिल्स था, अब मैं इसको मनी में एक्सप्रेस कर पा रहा हूं इजिली। यहां पे मैंने 1 रुपए में एक लिया ना, इसलिए इसमें फर्क नजर नहीं आ रहा है, मेरे प-, इसलिए आसान हो गया थोड़ा ये। क्लियर है? तो बच्चे marginal utility in the terms of rupees, मतलब कि मनी में कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं हम, तो कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं मनी में? मार्जिनल यूटिलिटी जो ये था, इसको एक्सप्रेस हमने मनी में कैसे करा, जो मार्जिनल यूटिलिटी हमें मिला है 20 मिला है, और मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ 1 रुपीज, या फिर आप इसको बोल सकते हो एम और एम, तो 20 यूटिल्स मिला हमें, और इसको अगर हमने डिवाइड कर दिया कि एम यू एम से कि 1 रुपए में कितना यूटिल मिल रहा है, उससे डिवाइड कर दिया, तो जी 20 रुपए 20 यूटिल मिला, एक यूटिल से डिवाइड करा, इसका दाम 1 रुपए होता है, तो हमारा क्या है 20 यूटिल। तो इसको ऐसे हम कर सकते हैं। मेरी बात समझ में आई नहीं है आपको? क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? अगर चलिए चलिए मेरी बात समझिएगा, पहले मेरी बात समझिए जरा। यहां पर अगर 1 रुपए में 4 यूटिल होते, फॉर एग्जाम्पल समझिए जरा, 1 रुपए में 4 यूटिल होते, 4 यूटिल का मतलब 1 रुपए, 4 यूटिल का मतलब 1 रुपए। मैं क्या कह रहा हूं, 4 यूटिल का मतलब बच्चे क्या, 4 यूटिल का मतलब 1 रुपए, ठीक है। तो एम यू एम क्या हो गया, एम यू एम क्या हो गया, marginal utility in the terms of money क्या हो जाती है आपके, आपकी 4 हो जाती, क्योंकि 1 रुपए में जितने यूटिल्स मिलते हैं उस यूटिल को हम क्या बोलते हैं, एम यू एम, या मार्जिनल यूटिलिटी इन 1 रुपीज का हो जाती है 4 हो जाती है। तो 20 यूटिल मिलने का मतलब कितने रुपए का, क्योंकि 1 रुपए में 4 यूटिल, तो 20 यूटिल मिलने का मतलब कितने रुपए का मजा आया, 5 रुपए का। 1 रुपए में 4 यूटिल और 20 यूटिल मिला है, तो 4 4 के 5 ग्रुप, मतलब कि हर एक ग्रुप 1 रुपए का, तो 5, तो 5 रुपए का मजा आया। तो यहां पे डिवाइड किससे कर देता मैं फिर, 4 से, तो एम यू एम, तो आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है उसको आप एम यू एम से डिवाइड कर देंगे तो मनी में आ जाता है वो सेटिस्फेक्शन लेवल मनी में क्या है। खैर यहां पर आपके पास में क्या है, यहां पर आपके पास में क्या है, यहां पर बेटा आपके पास में एक रुपए में एक यूटिल है। तो marginal utility in the terms of money, मतलब marginal utility in one rupees is one utils. एक रुपए में क्योंकि एक यूटिल्स आ रहा है तो marginal utility in the terms of money, marginal utility in one rupees is one utils. तो twenty utils divided by marginal utility in one rupees, मतलब कि utils in the terms of utils, satisfaction level in the terms of utils divided by marginal utility satisfaction level in 1 rupees equals to satisfaction level in money. Clear है? समझ में आया आपको? तो 20 यूटिल्स मिले थे पहली आइसक्रीम से, एक यूटिल एक रुपए का, तो 20 यूटिल का मतलब कितने रुपए? एक रुपए में एक यूटिल, 20 यूटिल मिले तो कितने रुपए? 20 रुपए का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है। अब मुझे जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है ना, जो पहले यूटिल्स में था, उसको मैंने किसमें एक्सप्रेस कर दिया? उसको मैंने मनी में एक्सप्रेस कर दिया। क्लियर है? अब ऐसे ही सबके सब आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है, यही बताने जा रहा हूं कि मार्जिनल यूटिलिटी इन यूटिल्स, जो आपको मिला यूटिल्स, और एमयूएम से अगर आप डिवाइड कर देंगे इसको, इसको आप डिवाइडेड बाय अगर एमयूएम से कर देंगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, मतलब मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ वन रुपी से डिवाइड कर देंगे तो मनी में आ जाएगा सेटिस्फेक्शन लेवल। क्लियर है बच्चे? तो एक रुपए में जितने यूटिल्स मिलता है उस यूटिल्स को क्या बोलते हैं, एमयूएम बोलते हैं। Then third से आपका 10 यूटिल मिला और एमयूएम क्या है, ये इन, ये यूटिल्स में है, ये आपका एमयूएम है, मतलब कि एक रुपए में इतना यूटिल है। तो 10 यूटिल मिलने का मतलब आपका हो गया 10 रुपए का मजा आया। 4 यूटिल मिलने का मतलब हो गया 4 रुपए का मजा आया। 0 यूटिल मिलने का मतलब कुछ रुपए का मजा ही नहीं आया, और लास्ट में माइनस छह मतलब 6 रुपए का नुकसान हो गया। क्लियर है? अब बच्चे आइए, अब आप कंपेयर कर सकते हैं किसके बीच में, प्राइस जो आप पे कर रहे हैं और जो आप रिकवर कर रहे हैं, इसमें कंपैरिजन अब पॉसिबल है। इसके बीच में अब कंपैरिजन आप कर सकते हैं। क्यों आप कंपेयर कर सकते हैं? क्योंकि दोनों के दोनों किसमें आ गए, मनी में। आइए कंपेयर कर ही लेते हैं जब कर सकते हैं, तो जरा देखते हैं क्या होता है। क्लियर है? तो बच्चे इसमें जरा देखें आप, इसमें क्या होता है आपके पास में। आप पहला स्टार्टिंग में फर्स्ट यूनिट पे खर्च कितने हो गए सर आपके? आप कहेंगे टेन रुपीस। रिकवर कितने रुपए का मजा आया? अब मैं नहीं बोलूं कितने यूटिल का मजा आया, ये बात तो पुरानी हो चुकी है। कितने रुपए का मजा आया? बीस रुपए का मजा आया। अरे वाह, दस रुपए खर्च करे बीस रुपए का मजा आ गया भाई, सच में ही मजा आ गया। जो खर्च कर रहा ना उससे ज्यादा की रिकवरी ली है एज अ कंज्यूमर, बहुत मजा आ रहा है। देखते हैं डिफरेंस क्या है। बीस खर्च करा, सॉरी बीस रुपए का बेनिफिट, बीस रुपए मिला है, रिकवरी की है, दस रुपए खर्च करा, दस रुपए का बेनिफिट हुआ है।
मनी फॉर द वैल्यू है, अच्छा है, उससे ज्यादा ही है, क्यों ना कंटिन्यू कंजम्पशन किया जाए, कंजम्पशन को कंटिन्यू करते हैं। आइए, जो पे कर रहे हैं ज्यादा मिल तो रहा है, दिक्कत क्या फिर पेमेंट करने में, फिर कोई ऐतराज नहीं है हमें। अब आप देखें सेकंड आइसक्रीम आप कंज्यूम कर रहे हैं, क्लियर है। अब बच्चे आप सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं, इसके लिए भी पे वही दस रुपए कर रहे हैं, लेकिन अब मजा थोड़ा सा कम हो जाएगा ना, because of law of diminishing marginal utility और इन टर्म्स ऑफ मनी, जब यूटिल्स कम है तो फिर आपकी रिकवरी भी एक तरह से कह सकता हूं कि आपको कम आएगा। अब आपको सोलह रुपए का मजा आ रहा है, लेकिन सोलह रुपए का मजा ले लिए दस रुपए में आपने, तो अभी भी तो बेनिफिशियल है भैया, तो आपके पास में छह का अभी भी आपको प्रॉफिट हुआ है, छह रुपए का मनी फॉर द वैल्यू है। तो बच्चे एक बात कंफर्म हो गई कि आपका जब भी satisfaction level in the terms of money मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपके प्राइस से जब भी ज्यादा होता है तो एक कंज्यूमर के लिए तो बहुत फायदे की बात है, मनी फॉर द वैल्यू है, वो तो उसका कंजम्पशन करेगा ही करेगा, मतलब कि कंटिन्यू कंजम्पशन चलेगा क्योंकि उसके लिए वो बेनिफिशियल है। तो ये पॉइंट नंबर वन था कि हाँ जी बच्चों, तो फिर ये बात यहां पर जो है कंफर्म हो चुकी है कि आपका एम यू एक्स मतलब आपका किसी भी कमोडिटी से मिलने वाला satisfaction level in the terms of rupees, वो अगर आपके प्राइस से ग्रेटर हुआ तो आप अपना कंजम्पशन कंटिन्यू रखेंगे एज अ रैशनल कंज्यूमर। आपको अगर बेनिफिट हो रहा है, मनी फॉर द वैल्यू हो रही है, आपको रिकवरी कर रहे हो, पेमेंट ज्यादा अगर आप रिसीव कर रहे हो, तो आप वहां पर अपना कंजम्पशन क्यों नहीं कंटिन्यू करोगे, कंजम्पशन कंटिन्यू करेंगे। तो यहां तक तो कंजम्पशन कंटिन्यू चलता रहा, लेकिन जब थर्ड आइसक्रीम कंजम्पशन करने जाते हैं तो वहां पे भी पहले की तरह दस रुपए ही करते हैं, लेकिन अब आपका दस यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, जब इसको हमने रुपीस में कन्वर्ट कर दिया, मतलब कि आपका जो यूटिल्स में मिला था सेटिस्फेक्शन लेवल, इसको एम यू एम मतलब वन रुपीस से जितने यूटिल मिल रहा है उस यूटिल से डिवाइड कर दिया, तो ये सेटिस्फेक्शन लेवल आपका मनी में एक्सप्रेस हो गया। तो कह सकते हैं कि दस रुपए आपने खर्च किए और दस रुपए का आपको मजा आया। पहले तो ये हो रहा था खर्च ये कर रहे हो मजा ये आ रहा है, बहुत बढ़िया, खर्च ये करा मजा ये आया, बहुत बढ़िया। Because of law of diminishing marginal utility आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता चला जाएगा। फिर खर्च दोबारा यही करा बट आपको इतना मजा आया, मतलब अब आप इस स्टेज पे आ चुके हो जो आप पेमेंट कर रहे हो उतने का ही सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है।
आप कह सकते हो आप MUX equals to PX, clear है? तो अब आपका बेनिफिट क्या रहा? जीरो, जितना पे करा उतना मिला, मनी फॉर द वैल्यू है। अभी भी आप कंज्यूमर कहेगा बस भाई बस यहीं पर रुक जाता हूं, बहुत हो गया, इसके आगे खतरनाक सिचुएशन है, क्योंकि पेमेंट तो मेरे से वो उतना ही लेगा, प्राइस तो उतना ही देना पड़ेगा, लेकिन अब मजा भी तो मेरा कम होता चला जा रहा है। अब मजा इससे कम होगा तो पेमेंट इतना ही, मजा कम तो नुकसान है, आगे आगे जाना ही मत, आगे रुक जाओ, ठहर जाओ। तो तीन यूनिट पे ठहर गया। एक कंज्यूमर ने डिसाइड कर लिया कि इस आइसक्रीम की तीन यूनिट का कंजम्पशन करेगा, कब? जबकि उसको प्राइस जो पे कर रहा है पी एक्स और जो उसे सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है आपका एम यू एक्स, जब दोनों इक्वल हो जाते हैं। क्लियर है? समझ में आया आपको? क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? ये किसी बच्चे को डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए। जब उसको एम यू एक्स जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, जो पे कर रहा है और सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, जब दोनों के दोनों इक्वल हो गया तो इस स्थिति पे प्राइस ऑफ एक्स जो पे करा, एम यू एक्स जो उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला in the terms of money, वो दोनों को दोनों इक्वल हो गया, तो सोच लिया उसने अब रुक जा, क्योंकि आगे भी प्राइस यही पे करना पड़ेगा, बट ये कम हो जाएगा तो आगे लॉस हो जाएगा। तो एक कंज्यूमर ने आइसक्रीम की थ्री यूनिट्स का कंजम्पशन करा है और थर्ड यूनिट पे वो इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में आ गया, क्योंकि इसके बाद वो और कंजम्पशन नहीं करेगा। अगर वो करता है तो पेमेंट सेम करनी पड़ेगी, प्राइस सेम पे करना पड़ेगा, बट सेटिस्फेक्शन लेवल उससे कम मिलेगा, लॉस हो जाएगा, इसलिए वो आगे कभी जाएगा ही नहीं। तो कंज्यूमर ने डिसाइड कर लिया आइसक्रीम की थ्री यूनिट का कंजम्पशन करेगा, थर्ड यूनिट उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा, जहां पर प्राइस और उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल दोनों दोनों क्या है, सेम, जितना दे रहा है उतना ले रहा है। क्लियर है? तो एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का केस आ गया, कंज्यूमर ने यहां पर डिसीजन ले लिया, मुझे यहां पर स्टॉप होना चाहिए। क्लियर है बच्चे? आप कहेंगे सर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब तो ये होता है मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल, यहां तो जीरो है। बेटा जीरो तो आपका इस पे बेनिफिट हुआ ना, बट देखिए पहले दस लिया, नेक्स्ट पे छह लिया, इस पे जीरो, तो टोटल सोलह उस बेनिफिट लेके गया नहीं गया, सिक्सटीन एक्स्ट्रा लेके गया नहीं गया वो टोटल। तीनों की बात करें ना, मैं ये थोड़ी नहीं कर रहा डायरेक्ट वो तीसरी आइसक्रीम कंज्यूम कर रहा है, तीनों आइसक्रीम से बेनिफिट उसको यहां तक मिला, तो उसका यहां पर टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मैक्सिमम है। क्लियर है? समझ में आया आपको? क्योंकि यहां पर देखिए अगर तीन आइसक्रीम कंज्यूम करेगा तो बीस, सोलह, छत्तीस और आपके पास पे ये दस, फोर्टी सिक्स का मिल चुका है सेटिस्फेक्शन लेवल। इसके बाद कंजम्पशन करेगा, क्लियर है बच्चे? सो मैं आई नहीं आपको। इसके बाद अगर वो कंजम्पशन करेगा, यहां पर अगर आपकी बात करें कंजम्पशन करेगा तो आगे आपके लिए क्या हो जाएगा, ये चीजें उसको पहले के कंपेटिवली कम होगा, उसका यहां पर नुकसान होगा, माइनस का छह हो जाएगा। क्लियर है? तो यहां तक उसको जो मिला वो आगे उसका माइनस में चला जाएगा, नुकसान होगा, तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल में डिक्लाइन होने लग जाएगा। खैर आप बस इतना ध्यान रखिए, एक कंज्यूमर भैया थर्ड आइसक्रीम से आगे नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि थर्ड आइसक्रीम के बाद पेमेंट वही करनी है उसको, सेटिस्फेक्शन लेवल उसको कम मिलना है। कैसे जरा देख लेते हैं। फोर्थ आइसक्रीम पे दस रुपए पे कर रहा है, मिल चार रुपए रहा है, चार रुपए मिला, दस रुपए पे करा, छह रुपए का घाटा हो गया इसको। तो फोर्थ आइसक्रीम फोर्थ आइसक्रीम वो कंज्यूम करेगा ही नहीं। क्लियर है ना? समझ में आया ही नहीं आया आपको ये? क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को तो आप प्लीज पूछ लीजिए। तो एक कंज्यूमर ये कैसे डिसाइड करता है कि किसी पर्टिकुलर सिंगल कमोडिटी का कितने यूनिट का उसको कंजम्पशन करना चाहिए? कैसे डिसाइड करता है एक कंज्यूमर? जब उसके द्वारा जो प्राइस पे किया जा रहा है वो और जो उससे सेटिस्फेक्शनेबल मिल रहा है, जब दोनों इक्वल हो जाता है ना, तब कंज्यूमर डिसाइड कर लेता है यहाँ स्टॉप हो जाओ, क्योंकि अब पे भी इतना ही होगा बट सेटिस्फेक्शन लेवल इसके बाद कम होगा, वो लॉस की सिचुएशन है, वहाँ कंज्यूमर कभी नहीं जाएगा क्योंकि मनी फॉर द वैल्यू नहीं है। तो क्या कंडीशन हो गया आपका? ये कंडीशन जितना, क्योंकि जब ज्यादा है आपका ये MUX, जब आपका बच्चे ज्यादा है इस सिचुएशन में तो वो तो कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करेगा। इस सिचुएशन में आ जाता है, क्लियर है ना, जब आपका MUX कम है, प्राइस ज्यादा है, मतलब मजा कम आ रहा है, पेमेंट ज्यादा है, तो यहाँ पर कंजम्पशन कम करेगा, कंजम्पशन डिक्रीज करेगा वो। क्यों? क्योंकि भाई साहब जितना कंजम्पशन कर चुका है, क्योंकि बिल्कुल लो सेटिस्फेक्शन लेवल हो गया है और पेमेंट ज्यादा है, तो उसको कम कंजम्पशन करना चाहिए जिससे कि उसका सेटिस्फेक्शन लेवल का हाई लेवल बना रहे। तो यहाँ पर ज्यादा कंजम्पशन, यहाँ पर कम कंजम्पशन। स्टेबिलिटी कहाँ आएगी, स्टॉप कहाँ करेगा? जब वो प्राइस पे कर रहा है और उससे जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, दोनों दोनों क्या हो आपके इक्वल हो। जब वो प्राइस पे कर रहा है और उससे जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, दोनों को दोनों इक्वल हो, तब कंज्यूमर कहाँ पर आएगा, सेटिस्फेक्शन लेवल पे आएगा। यही सारी चीजें अभी हम थ्योरी में भी पढ़ेंगे, लेकिन आप शेड्यूल में आपको समझ में आ गया है। अब इसमें एक तो ये समझ में आ गया आपका कंडीशन कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का। ये क्या कहता है, MUX upon MUM, मतलब कि मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्लियर है इन द टर्म्स ऑफ, और मनी से जब आप डिवाइड कर देते हैं प्राइस के इक्वल होना चाहिए। जैसे कि सेटिस्फेक्शन लेवल इक्विलिब्रियम पॉइंट पे, इक्विलिब्रियम एट, जैसे कि MUX क्या है आपका 10, थर्ड पॉइंट पे MUX थर्ड 10, क्लियर है। और MUM क्या है, MUM ये है दिस MUM, एक रुपया कितना मिल रहा है, एक, और प्राइस क्या है 10। ये जब इक्वल हो तो कंज्यूमर क्या होता है, सेटिस्फेक्शन लेवल होता है, मतलब कि जितने रुपए पे कर रहा है उतने रुपए का मजा आ रहा है, सेटिस्फेक्शन लेवल है। इसलिए इसको हम ऐसे एक्सप्रेस करते हैं, जी हमें तो ये यूटिल से मिला था, MUM से डिवाइड कर देंगे, जी रुपए में इतना मजा आया और जी इतना रुपए पे करा, दोनों बराबर होगा तो हाँ जी यहां रुक जाएँगे, इसके आगे नहीं जाएँगे। तो कंज्यूमर यहाँ पर इक्विलिब्रियम के पॉइंट पर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? कोई डाउट किसी बच्चे को?
एक ये भी इसको कह सकते हैं आप, एम यू एक्स कितना मिला आपको 10, प्राइस क्या है 10 और एम यू एम क्या है आपके पास में 1, तो आपका ये भी इक्वल होगा तब भी कंज्यूमर, क्योंकि ये इसी से बन गया ना आपको, ये पी एक्स यहाँ आ गया और ये आपका इधर आ गया, तो आपको वो अलग-अलग तरीके से करके आपको दिखा देते हैं। मेरी बात आपको उम्मीद है अच्छे से समझ में आ गई होगी। क्लियर है? तो एक कंज्यूमर कितने यूनिट को बाय करेगा तो वो डिपेंड करता है उसके सेटिस्फेक्शन लेवल के साथ साथ उसके प्राइस पर भी। तो जब तक उसको उसके प्राइस से ज्यादा मिलेगा कंजम्पशन कंटिन्यू करेगा, प्राइस से कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा अगर उसको नुकसान लॉस के केस में, तो अपने कंजम्पशन को वो डिक्रीज करेगा, जिससे कि उसका सेटिस्फेक्शन लेवल हायर बना रहे, प्राइस के लेवल पर आए। और स्टॉप कब करेगा, जब उसका पे जो कर रहा है, जो प्राइस पे कर रहा है, उतने रुपए का सेटिस्फेक्शन लेवल अगर उसको सामने से मिल रहा हो तो वो समझ जाएगा इसके आगे अगर वो जाता है तो पेमेंट सेम रहेगा, but because of law of diminishing marginal utility satisfaction level पहले से कम हो जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? कोई डाउट? आगे बढ़े फिर। तो यहां पर आपका थर्ड यूनिट पे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आपका आ गया। अब आइए बच्चे, अब हम यहां पर चलते हैं डायग्राम पे। क्लियर है बच्चे? ये किसी बच्चे को कोई डाउट है तो आप प्लीज अपने डाउट्स को आप पूछ लीजिए, और किसी बच्चे को डाउट, डाउट है तो। क्लियर है? अब इसका डायग्राम कैसे बनेगा, जरा बच्चा ये कह रहा है कि बच्चे आपने कहा कि सर जरा इसका डायग्राम भी बता दीजिए, डायग्राम कैसे बनेगा। तो मैंने आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा रखा है, क्लियर है, उस पर डायग्राम बना हुआ है, लेकिन यहां पर मैं एक छोटा सा डायग्राम बना देता हूं, बट अच्छा प्रॉपर साइज में डायग्राम आपके पीडीएफ में अवेलेबल है। मैं एक छोटा सा डायग्राम बना रहा हूं, इसके लिए बच्चे स्पेस के अकॉर्डिंग मैं यहां पर डायग्राम के लिए स्पेस ले लेता हूं, ठीक है। तो ये एक आपका ग्राफ है जो कि आप अपने टेंथ क्लासेस में आप ग्राफ पेपर पे बनाते आए हैं, यहां फ्री हैंड बनाना है आपने। ये आपका ग्राफ का वाई एक्सिस है, ये आपका ओ एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है। और यहां पर आपका मैं दोनों चीज रिप्रेजेंट कर रहा हूं, एक तो आपका एम यू एक्स और एक मैं आपका प्राइस भी रिप्रेजेंट कर रहा हूं, दोनों चीजें कर रहा हूं बच्चे। प्राइस ऑफ एक्स, प्राइस तो बच्चे कांस्टेंट है, प्राइस तो कांस्टेंट है, पी एक्स तो कांस्टेंट है, क्योंकि आप चाहे मत खरीदो उससे, वो फ्री में नहीं देगा, प्राइस उसका उतना ही रहेगा। ज्यादा खरीदो तो अगर आप जीरो खरीदेंगे तब भी ये प्राइस, ये खरीदेंगे तब भी ये प्राइस, ये खरीदेंगे तब भी ये प्राइस, तो प्राइस का लेवल तो ये बना रहेगा। और एमयू आपका मार्जिन यूटिलिटी का डायग्राम मैंने बताया कैसे बनता है आपका, कंटिन्यूसली फॉल होता है, टच नहीं करता, तो M U X in the terms of money, M U X का डायग्राम, क्योंकि आप देख सकते हैं अपने M U in the terms of money को, इन द रुपीस को कंटिन्यूसली डिक्रीज कर रहा है और एक टाइम पर आकर के आपका नेगेटिव भी हो गया, एक टाइम पर आकर के आपका नेगेटिव भी हो गया, तो ये कंटिन्यूसली डिक्रीज होगा। अब सेटिस्फेक्शन लेवल कहां हुआ? जहां पर आपका उस यूनिट पे, जिस यूनिट पे आपका प्राइस और उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल इक्वल है। तो देखें जरा इस पॉइंट को, जरा आप ऑब्जर्व करें इस पॉइंट को, यहां पर आप देखें इस यूनिट पे क्यू पे, इस पे आपका प्राइस क्या है दिस, इस पे आपका एम यू एक्स भी क्या है दिस, तो आपका इस यूनिट पे दोनों के दोनों क्या है लेवल आपका, ये आपका वाई लेवल बताता है, लेवल बताता है आपका कितने का। तो आपका इस ओ क्यू पर अगर आप देखें तो आपका प्राइस क्या है ओपी, और आपका सेटिस्फेक्शन लेवल का लेवल क्या है, ये आपका प्राइस कर्व को टच करके यहां पर आओगे तो प्राइस को रिप्रेजेंट करेगा, प्राइस के लेवल को रिप्रेजेंट करेगा। और अगर आप एम यू एक्स को अगर आप टच करके वाई एक्सिस पे आओगे तो वो एम यू एक्स का लेवल बताएगा। तो ओ क्यू पे आपका प्राइस का लेवल भी यही है और ओ क्यू क्वांटिटी पे आपका एम यू एक्स का भी लेवल यही है। मतलब कि ओ क्यू क्वांटिटी पर आप जितना पे कर रहे हैं उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है। तो ओ क्यू लेवल पर आप स्टॉप कर देंगे, आपका कंज्यूमर क्या हो जाएगा, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के स्टेज पर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को तो आप प्लीज डाउट्स को आप अच्छे से पूछ लीजिए। किसी बच्चे को डाउट है तो आप डाउट को प्लीज पूछें। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को? हाँ जी बच्चों, अब आइए इसकी थ्योरी पर फोकस करते हैं हम। थ्योरी में क्या कह रहा है बच्चे? To determine the equilibrium point, to determine the equilibrium point, consumer compares the price of the given commodity with its utility. Being a rational consumer, he will be at equilibrium when utility is equals to the price paid for the commodity. Clear है बच्चे? तो वही जो हमने अभी शेड्यूल में पढ़ा है उसी को ही एक थ्योरी में हम अब इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो क्या कह रहा है कि एक कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम के लिए ये जरूरी हो जाता है सिंगल कमोडिटी में कि वो कंपेयर करे कमोडिटी की प्राइस और उस कमोडिटी से मिलने वाले सेटिस्फेक्शन लेवल को। और as a being a rational consumer, एक समझदार, एक रैशनल कंज्यूमर होने के नाते he will be at equilibrium when utility is equals to the price paid for the commodity. मतलब कि उससे जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है और जो आप उसके प्राइस पे कर रहे हैं, जब दोनों इक्वल हो जाता है तब कंज्यूमर किसमें आएगा? तब बेटा कंज्यूमर आपका किस चीज पे आ जाएगा? कंज्यूमर आपका इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। क्लियर है?
हाँ जी बच्चों, अब थ्योरी में आगे फर्स्ट कंडीशन आपको दिया हुआ है कि M U X greater than P X. इसका मतलब यह है आपको कि कमोडिटी से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल और जो उस कमोडिटी के लिए आप प्राइस पे कर रहे हैं उससे ग्रेटर है। मतलब आप जितनी पेमेंट कर रहे हैं, जो प्राइस आप पे कर रहे हैं उससे ज्यादा आपको सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिल रहा है आपके प्राइस से ज्यादा। तो इस सिचुएशन में फॉर एग्जांपल आपने पेमेंट ये करा और सेटिस्फेक्शन लेवल आपको ये मिला, तो ये सिचुएशन है आपका M U X is, M U X is greater than price P X. तो बच्चे आपके पास पे M U X is greater than P X, तो इस केस में आप बेनिफिट के कंडीशंस में हैं। तो आप यहां पर क्या करेंगे, कंजम्पशन को कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि अगर आप नेक्स्ट यूनिट का भी कंजम्पशन कर लेते हैं तो आपका law of diminishing marginal utility operation applicable होने की वजह से सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम जरूर होगा बट प्राइस से ऊपर रहेगा, वो आपके लिए बेनिफिशियल सिचुएशन है। इसलिए आप इस सिचुएशन में होंगे तो क्या आप इक्विलिब्रियम में होंगे? नहीं होंगे। क्लियर है ना? आप यहां पर अपना कंजम्पशन कंटिन्यू करेंगे। तो ये आपका बच्चे कंडीशन फर्स्ट। तो इस सिचुएशन में क्या करेंगे, कंजम्पशन कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या कंडीशन होती है, इक्विलिब्रियम में तब आप आएंगे जबकि आपका M U X equals to P X, और इस सिचुएशन में प्राइस में तो कोई चेंजेस आता ही नहीं, प्राइस तो कांस्टेंट है, तो प्राइस तो भूल जाएं, ये आपका ज्यादा है क्या, सेटिस्फेक्शन लेवल। और इक्विलिब्रियम में आने के लिए दोनों का इक्वल होना जरूरी है। तो सेटिस्फेक्शन लेवल यहां पर प्रॉब्लम क्या है, आपको जो प्रॉब्लम नहीं कहेंगे इसको, इसको हम कहेंगे कि यहां पर मेरा प्राइस से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, जबकि इक्विलिब्रियम में आने के लिए प्राइस और मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो क्या करेंगे सिचुएशन में, इसको इक्वल, प्राइस को तो चेंज कर ही नहीं सकते, सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंजेस ला सकते हैं। तो दोनों को इक्वल करने के लिए यहां सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा है ना, इक्वल करने के लिए इसको कम करना पड़ेगा। और कम कैसे होगा, कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाएंगे, तो because of law of diminishing marginal utility आपका नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम होता चला जाएगा और ये एक टाइम पर प्राइस के इक्वल हो जाएगा और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आ जाएगा। तो इस सिचुएशन को आप अच्छे से समझ गए हैं कि जब भी किसी कमोडिटी से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल और जो उसको आप प्राइस पे कर रहे हो उससे ग्रेटर हो जाता है तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में नहीं होता है, क्योंकि उसके लिए बेनिफिशियल सिचुएशन है, वो आगे कंटिन्यू कंजम्पशन करेगा।
तो इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या करना पड़ेगा? इक्विलिब्रियम की कंडीशन है MUX equals to PX। तो यहाँ पर प्राइस में तो चेंज आप कर नहीं सकते, तो आपके पास में marginal utility of X, satisfaction level of X है। ये क्या है? ये ज्यादा है प्राइस, और इक्वल करने के लिए इसको कम करना पड़ेगा। कम कैसे होगा? कंटिन्यूअसली कंजम्पशन से law of diminishing marginal utility applicable होता है, और फिर ये धीरे धीरे कम होते होते इसके इक्वल हो जाएगा और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के स्टेज पर पहुँच जाएगा। तो कं-, तो कंज्यूमर को क्या करना चाहिए इक्विलिब्रियम पे जाने के लिए? कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करना चाहिए। पॉइंट सेकंड क्या कह रहा है? If MUX less than price of X, मतलब जो मैं पे कर रहा हूँ, जितना मैंने पे करा है उससे कम मुझे मजा आ रहा है, मनी फॉर द वैल्यू नहीं है। इस सिचुएशन में कंज्यूमर कभी नहीं रहना चाहेगा इस लॉस में के केस में कि जो उसने पेमेंट करा है एटलीस्ट उतने का भी आपको कुछ मिल नहीं पाया, उसको नुकसान होगा। तो कंज्यूमर कभी भी इस केस में नहीं रहेगा, क्योंकि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में तब आता है जब MUX equals to PX। Price तो चेंज आप कर नहीं सकते। ये चीजें क्लियर है आपको? क्लियर है ना? जरा इसको पहले पढ़ लेते हैं। क्या कह रहा है? The consumer is not at equilibrium and he goes on buying because benefit is greater than cost. वो क्या करेगा? वो उसको खरीदना शुरू करेगा। As he buys more, MU falls because of operation of the law of diminishing marginal utility. जैसे जैसे वो खरीदेगा वैसे वैसे MUX fall होगा, क्योंकि law of diminishing marginal utility की वजह से। When MU becomes equal to the price, consumer gets maximum benefits. और वो कहां आ जाएगा? इक्विलिब्रियम के स्टेज पे आ जाएगा। पॉइंट नंबर टू क्या है? If MU, if MU X less than price of X, मतलब कि जो हम पे कर रहे हैं उससे भी कम हमें सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, हमारी पेमेंट के बराबर भी हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं है, मनी फॉर द वैल्यू नहीं है। तो ये सिचुएशन तो कंज्यूमर के लिए लॉस की सिचुएशन हो गई। तो कंज्यूमर यहाँ पर कैसे इक्विलिब्रियम में आ जाएगा? तो देखें यहाँ पर प्राइस में तो आप कोई चेंजेस कर नहीं सकते क्योंकि ये कांस्टेंट होता है। अब ये आपका कम है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको लेस कंजम्पशन करना चाहिए, क्योंकि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल प्राइस से भी लो जा चुका है, तो आपको इतना कंजम्पशन नहीं कर लेना चाहिए था जिससे कि law of diminishing marginal utility होने की वजह से आप प्राइस से भी नीचे चले जाएँ। आपको लेस कंजम्पशन करना चाहिए। लेस कंजम्पशन करने से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल हाई बना रहता, जो कि प्राइस से इक्वल हो जाता और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाता। क्योंकि आप देखिए इक्विलिब्रियम में आने के लिए MUX equals to PX होना चाहिए और सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम है यहाँ पर प्राइस से, प्राइस को तो चेंज कर नहीं सकते, तो सेटिस्फेक्शन लेवल को बढ़ाना होगा। और सेटिस्फेक्शन लेवल कब बढ़ेगा? जब आप लेस कंजम्पशन करेंगे, सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हाई रहता है। तो इस सिचुएशन में आप लेस कंजम्पशन करेंगे। आइए थियोरी पढ़ लेते हैं। Then also consumer is not at equilibrium as he will Have to reduce consumption of commodity X to raise his total satisfaction till MU becomes equals to the price. Consumer को यहां पर अपने कंजम्पशन को कम करना पड़ेगा जिससे कि वो प्राइस के इक्वल आ जाए और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के स्टेज पर आ जाए। क्लियर है बच्चे? तो इक्विलिब्रियम पे आने के लिए क्या कंपलसरी कंडीशन हो गई? ये भी एप्लीकेबल नहीं है और ये भी आपका एप्लीकेबल नहीं है। क्लियर है? तो आपके पास में इस सिचुएशन को जरा देख लीजिए, इसको स्टार सिचुएशन में कह रहा हूं। इस सिचुएशन में क्या है, MUX equals to PX हो गया तो कंज्यूमर आगे कंजम्पशन कंटिन्यू करेगा नहीं, क्योंकि आगे चल करके वो सेम प्राइस पे करेगा, but because of law of diminishing marginal utility ये क्या हो जाएगा, सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो जाएगा, तो जो पे कर रहा है उससे कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, तो कंज्यूमर यहां पर, कंज्यूमर यहां पर सेटिस्फेक्शन इक्विलिब्रियम के स्टेज पर नहीं आ पाएगा। तो ये कंज-, अगर यहां पर रहेगा तो बेनिफिट की सिचुएशन है, तो आगे कंजम्पशन जरूर करना चाहेगा। यहां पर रहेगा तो उसके लिए लॉस है तो कम कंजम्पशन करना चाहेगा। तो स्टेबिलिटी कहां आएगी उसके लिए? उसके लिए स्टेबिलिटी आएगी जब MUX equals to क्या हो जाए, PX हो जाए। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की ये एक कंडीशन है कि किसी कमोडिटी से मिलने वाला satisfaction level in money, in, in the form of money और जो आप उसके लिए पे कर रहे हैं प्राइस, दोनों के दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए।